ठीक है, okay, good morning to all of you फिर से, अगर किसी को मैंने बाई चांस नहीं बोला तो। अच्छा देखो, ये सैटरडे वाला जो मॉर्निंग वाला क्लास है ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे जो होता है, इसमें हम लोग क्या सीखने वाले होते हैं नॉर्मली, ये बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स का क्लास है। ऐसे देखो एडवांस लेवल ऑफ अकाउंट्स जो है, ठीक है, मतलब एकदम चैप्टर वाइज जो डिटेल्स होता है वो तो मैम कराते ही आप लोगों को, लेकिन सर ये बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स में हम लोग क्या डिस्कशंस करते हैं। बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स में हम लोग अकाउंट्स का बैकग्राउंड स्टोरी जानते हैं sir, theoretical aspects of accounts के बारे में बात करते हैं, क्योंकि एग्जाम वगैरह में ना ऐसा बहुत सारा एमसीक्यू पैटर्न क्वेश्चंस भी होता है, कभी-कभी थ्योरेटिकल ब्रॉड क्वेश्चंस भी पूछ लेते हैं एज पर एग्जाम पैटर्न। तो उसमें ऐसे पूछा जाता है कि थ्योरेटिकल क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस में ना बहुत सारे ऐसे छोटा-छोटा क्वेश्चंस जो इजी पार्ट होता है, बट कभी शायद हम लोग ध्यान ही नहीं देते। मतलब इजी चीज़ कभी-कभी क्या होता है ना, मतलब दिमाग से बाहर हो जाते हैं। तो ये थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने के लिए और बेसिक ऑफ बेसिक एरिया को बिल्ड करने के लिए ये बेसिक ऑफ अकाउंट्स का क्लास है। इसके साथ साथ यहाँ पर हम लोग जर्नल लेजर का बेसिक एरिया, ठीक है, मतलब जो है वो भी, मतलब जर्नल का एकदम नॉट ओनली बेसिक, एकदम टॉप लेवल जर्नल भी कुछ सीखेंगे, ठीक है, जिनका हो गया वो रिवाइज कर लेगा। लेकिन आज जर्नल नहीं होगा सर, आज जर्नल भी नहीं होगा, आज लेजर भी नहीं होगा, ठीक है। ऐसे मुझे पता है आप सभी को जर्नल लेजर का सारा का सारा कॉन्सेप्ट आता है, but sir point is that कि ये जर्नल लेजर का कॉन्सेप्ट का केस नहीं है। ये केस जो है ना, ये जो सब्जेक्ट का जो मतलब बेसिक का एरिया है, इसको पढ़ने के पीछे का मेन, अ, मतलब, अ, ऑब्जेक्टिव है कि ये जो छोटा-छोटा एमसीक्यू टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस होता है ना, उसके अंदर है ना काफी सारा स्टोरी होता है। और ऐसा नहीं कि आप हमेशा कॉमन लग, लग जाए, इसके लिए ना आपके, अ, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर, क्लैरिटी होना चाहिए। अगर आपको किसी भी चीज़ का, अ, किसी भी सब्जेक्ट का बैकग्राउंड क्लियर हो जाए ना, तो आप उसके रिगार्डिंग कुछ भी इजी हो टफ हो पूछे ना, आप उस पर कनेक्ट कर सकते हो। तो ये अकाउंट्स का बेसिक भी कुछ इसी कारण में बना हुआ है। तो चलो सर, मैं वही चीज़ आप लोगों के साथ थोड़ा सा डिस्कस करने जा रहा हूँ। आई होप आप लोगों को अकाउंट्स का स्टोरी समझ में आएगा, ठीक है सर। ठीक है, मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ और जो भी पॉइंट है डिस्कस करना चालू करता हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। आप लोग भी पार्टिसिपेट कीजिएगा सर, कोशिश करेंगे जितना हो सके प्रैक्टिकली बताने का, ठीक है सर। तो बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स में आज का चर्चा, basic of basics of accounts में आज का चर्चा क्या है sir? Meaning and scope of accounting. So very first chapter of any accounting syllabus, okay. But sir ध्यान से सुनने का, क्योंकि आ, इतना सारा प्रैक्टिकल बात करेंगे जो शायद आप लोगों को बहुत ज़्यादा अकाउंट्स को प्यार करने में मजबूर करते, ठीक है। तो मीनिंग एंड स्कोप ऑफ, और ये सिर्फ सिर्फ अकाउंट्स को प्यार नहीं कराएगा, इसमें जो लोग इंटरमीडिएट लेवल का पढ़ाई करते हैं उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो फाउंडेशंस का पढ़ाई करते हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि ये बेसिक से सवाल तो हमेशा होता है, इवन फाइनल लेवल में भी किया जाता है। तो meaning and scope of accounting इसमें हम लोग बहुत जोर का बातें करेंगे सर, ठीक है। तो मीनिंग एंड स्कोप में आज अकाउंट्स का मीनिंग एंड उसका स्कोप, उसका बैकग्राउंड को देखेंगे सर, कि अकाउंट्स है क्या, क्या करता है, कहाँ से आया है, ठीक है, स्टोरी क्या है, हिसाब किताब क्या है, कंपनी में कैसे यूज होता है, एवरीथिंग, ठीक है। ठीक जिस तरह से मैं आपको स्क्रीन सबको शेयर हुआ ना, बताओ एक बार मुझे, स्क्रीन शेयर है ना sir?
Yes sir.
Yes sir.
Okay sir, ठीक है बस। अच्छा तो चलो मैं एक काम करता हूँ, तो थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क है पूरा का पूरा थ्योरेटिकल, ऑब्वियसली एकदम थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क है, बट ये थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क ना आपका बेसिक एरिया काफ़ी इंप्रूव कराएगा, मुझे पूरा बिलीव है सर। तो देखो क्या बात करना है इसमें। सबसे पहले प्रोसीडियर ऑफ अकाउंटिंग में बात करेंगे, ऑब्वियसली प्रोसीडियर पे बात करेंगे। ऐसे देखने में सिर्फ आप लोगों को लगेगा बड़ा चीना चीना बूझा बूझा लग रहा है, मतलब इट्स मतलब वेरी नोन, ठीक है सर, क्योंकि ये बचपन से हम लोग करते हैं। बट सर ये बचपन वाला चीज़ ना, ऐसा नहीं कि बचपन में जो सीख लिया उसका यूज़ ख़त्म हो जाएगा। आप बचपन में जब ए बी सी डी सीखे थे या अ आ सीखे थे, क्या उसका यूज़ ख़त्म हो गया सर? जितना समय जा रहा है उसका यूज़ और बढ़ रहा है, है ना। पहले अगर पहले सिर्फ एक बार अ लिखते थे, एक बार आ लिखते थे, खत्म। आजकल तो ऐसा हो गया सर कि हजार बार अ लिखो, आ लिखो या ए बी सी डी लिखो, खत्म नहीं होता। तो बचपन वाला पढ़ाई कभी खत्म नहीं होगा सर, ये बात तो हमेशा याद रखना सर। ओके सर, आप इतना बोल रहे हो समझ में तो आ जाएगा, ठीक है सर। मैं आपको सारा का सारा बताऊंगा, बट बिफोर that मैं आपको ना अकाउंट्स का रियल लाइफ यूज भी थोड़ा बताऊं, बता आज डिस्कस करने जाऊंगा। जैसे ये ना सर, ये इन्फोसिस का एनुअल रिपोर्ट है। Don't worry, I don't discuss annual report here, because annual report का डिस्कशन तो शेयर मार्केट में होता है, जो शेयर मार्केट का पढ़ाई करते हैं उनके साथ करते हैं सर। आप लोगों के साथ मैं डिस्कस नहीं करूंगा, बट अकाउंट्स का यूज़ ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। तो आप लोग अगर अकाउंट्स को अच्छे से सीखोगे तो आप किसी भी कंपनी का बैकग्राउंड समझ पाओगे, ठीक है। जैसे ये इन्फोसिस का बैकग्राउंड है, ये इन्फोसिस का 2000 कब का दिख रहा है सर? दिखाई दे रहा है सबको? हाँ सर, ये इन्फोसिस का 2019-20 का एनुअल रिपोर्ट है। शो हो रहा है क्या?
Yes sir.
Yes sir, thank you.
Yes sir.
ठीक है सर। देखो अब ये एनुअल रिपोर्ट में क्या होता है, नॉर्मली जो लोग कंप्लीट लेवल में चार्टर्ड हो जाते हैं या फिर कंप्लीट लेवल में फाइनेंशियल एडवाइज़र हो जाते हैं, CMA बन जाते हैं, उनके लिए ये सब देखना बड़ा आसान हो जाता है। और उसके बाद वो कंपनी लेवल पे ना एनालाइज करना चालू कर देता है कि कंपनी क्या है, कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं चाहिए, वगैरह वगैरह, जितना सारा सवाल होता है वो सारा का सारा चीज़। तो बेसिकली आपको भी इतना जोर से, आपका बैकग्राउंड इतना जोर शोर से बनना चाहिए कि आप भी जब इस लेवल में पहुंचो ना, आप भी उसी लेवल में कंपनी के बारे में डिस्कशंस करना चालू कर दो, फाइनेंशियल लेवल पे एडवाइजरी देना चालू कर दो और आपका भी बोलबाला हो जाए, सिंपल बात। तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स ज़रूर दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पर आपको कुछ एरिया आपको ज़रूर दिख रहा है, ये देखिए सर।
कि कंपनी जो है, ये जो इन्फोसिस है, ठीक है, नॉट ओनली इन्फोसिस, मैं कुछ भी कंपनी ले सकता हूँ, आप लोगों ने सुना ज़रूर होगा इन्फोसिस के बारे में, ठीक है। इन्फोसिस में आप देख सकते हो इसका रेवेन्यू का डिटेल्स दिख रहा है सर, इन्फोसिस का रेवेन्यू का डिटेल्स ये करोड़ में है सर। 2016 में इन्फोसिस का रेवेन्यू देखो आप, थोड़ा सा आपको टेढ़ा होके देखना पड़ेगा या फिर आप मोबाइल में देख रहे हो तो घुमा लो मोबाइल को, ठीक है। मैं इसको नहीं चेंज कर सकता करेंटली, आ, नहीं इसको मैं चेंज नहीं कर पाऊंगा, ये पीडीएफ में ऐसे ही फिक्स्ड है करीब, लेकिन समझ में आ रहा है सर। 62,441 करोड़ का प्रॉफिट था और अभी 2020 में देखो सर, 2020 के मार्च के एंड में इसका प्रॉफिट देखो सर, 90,791 करोड़ का रेवेन्यू है। प्रॉफिट नहीं बोलूँगा सर, इसको रेवेन्यू बोलूँगा, ठीक है। रेवेन्यू मतलब कंपनी जो टोटल टर्नओवर करता है उसके बेसिस में कंपनी का इनकम जो आया है सर, ठीक है। रेवेन्यू से प्रॉफिट अलग हो जाता है थोड़ा सा, ठीक है। ये सभी चीज़ तो अकाउंट्स में समझा जाता है। और यहाँ पर सेम कॉन्सेप्ट को, बिकॉज ये इंटरनेशनल कंपनी है तो इसके लिए ना आईएफआरएस फॉलो होता है। आई विल डिस्कस सर, ये भी बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स में आप ही लोगों को पढ़ना पड़ता है। IFRS, international financial reporting standards. तो अगर आपका बिजनेस इंटरनेशनल लेवल में बिजनेस करता है तो उसके लिए आपको आपके बिजनेस का डिटेल्स को इंटरनेशनल करेंसी में भी लोगों के पास दिखाना पड़ेगा, बिकॉज आपका बिजनेस सिर्फ इंडिया में बिजनेस नहीं करता। अगर सिर्फ इंडिया में बिजनेस करता तो फिर आप सिर्फ करोड़ों में बात दिखाते तो बात बन जाता, लेकिन क्योंकि आपका बिजनेस इंटरनेशनल लेवल में बिजनेस करता है तो आपका आईएफआरएस भी फॉलो होता है। इसके ऊपर अलग से बाद में जब आप लोग चार्टर्ड या कॉस्ट बन जाओ ना सर, CMA बन जाओ, तो उसके बाद ना आप लोगों के पास ना मौका आएगा आईएफआरएस के ऊपर स्पेशल कोर्सेज करके आप इंटरनेशनल अकाउंट्स मेंटेन करने का काम भी सीख जाते हो। ठीक है सर, ये सभी चीज़ आप धीरे धीरे समझ जाओगे, ठीक है। तो ये डॉलर में दिया हुआ है। अच्छा, नेट प्रॉफिट का अगर बात करें तो करेंटली अगर आप देखो 2016 से लेके 2020 में क्या चेंजेस आया है, जो लोग शेयर मार्केट में कंपनी में इन्वेस्ट वगैरह करते हो उनके लिए बड़ा मज़ेदार पॉइंट लग रहा होगा। 13,491 करोड़ से अभी देखो आप 16,594 करोड़ का प्रॉफिट में कंपनी करेंटली दिख रहा है, ठीक है। कंपनी का कैश फ्लो, कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन, जो भी हम लोग अकाउंट्स में करते हैं ना सर, वो सारा का सारा चीज़ रियल लाइफ में आप लोग कैश फ्लो का पढ़ाई भी किए होंगे, क्लास 11-12 लेवल में कैश फ्लो भी पढ़ाया जाता है, ठीक है। कंपनी का डिविडेंड का डिस्कशंस, ठीक है, ये सब चीज़ें हर क्लास में चर्चा होता है। सर आप अचानक से इन्फोसिस का डिटेल्स लेके बैठ गए, आप तो अकाउंट्स का थ्योरी बताने वाले थे। यस सर, थोड़ा सा थोड़ा सा वेट कर जाओ, बताता हूँ। तो ये कंपनी का कैश फ्लो है, कितना कैश फ्लो कंपनी का करेंटली हो रहा है फ्री करोड़ में, करीब 15,250, मतलब कितना कैश आया है और कितना कैश गया है, इसका डिटेल्स जो कैश फ्लो स्टेटमेंट सिखा जब आप लोग सीखोगे ना तब वहां से पता चल जाएगा, और जिसको पता है वो तो समझ ही रहे हो।
बेसिक अर्निंग पर शेयर, मतलब एक एक शेयर में कंपनी कितना अर्न करके देता है, तो इसका 2016 में ये एक शेयर में आपको twenty nine point five one rupees earn करके देता था, अभी आपको 2020 में 38.97 करीब 39 रुपीज़ अर्न करके देता है। डिविडेंड का हिसाब भी बढ़ा है सर, मतलब बिजनेस में काफ़ी ग्रोथ दिख रहा है। 2020 में थोड़ा गड़बड़ हुआ है compare to 2019 obviously, but still company बहुत मूविंग है, ठीक है। तो ये जो भी हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं सर, डिविडेंड का बेसिक, कैश फ्लो का डिटेल्स, कंपनी का प्रॉफिट का डिटेल्स, रेवेन्यू का डिटेल्स, क्या आप लोग मुझे बता सकते हो ये सब डिटेल्स हम कैसे एनालाइज कर पा रहे हैं? इस ये एनालिसिस चल रहा है, बट क्या ये एनालिसिस के मेन, इसके पीछे का मेन रीजन क्या है? इसके पीछे का मेन रीजन क्या है, क्यों इसको एनालाइज कर पा रहे हैं, क्या है इसके बैकग्राउंड में जिसके कारण एनालाइज हो रहा है? कौन बताएगा सर क्या है इसके पीछे? जो डेटा यहाँ पर हम लोग अभी समरी के लिए, समरी के लिए देख रहा है, इसके पीछे ऐसा क्या वजह है कि हम फटाफट इसका डिटेल्स को रीड कर पा रहे हैं कंपनी के एनुअल रिपोर्ट से? एनी वन सर प्लीज बताना।
करेक्टली रिकॉर्ड किया गया है।
वेरी गुड सर, मतलब रिकॉर्ड, मतलब जिसको हम लोग बुक कीपिंग बोलते हैं, है ना, बुक कीपिंग में इसको रिकॉर्ड भी किया गया है एंड उसके बाद उसको अकाउंट्स में पुट भी किया गया है। वेरी गुड सर, ठीक है। तो बुक कीपिंग एंड अकाउंटिंग, ये दोनों कॉन्सेप्ट के कारण ही आज आप एनुअल रिपोर्ट को जो है इसको पढ़ने का कोशिश कर रहे हो या पढ़ रहे हो, या फिर इसका मतलब समझने के लिए आपको थोड़ा और मतलब पढ़ाई करना होगा। जिसको समझ में आ रहा है वेरी गुड। जो लोग स्टॉक मार्केट पढ़ते हैं वो लोग थोड़ा ज़्यादा समझ जाएगा। जैसे मुझे पता है प्रिया है, रोशनी है, ज्योति आई थिंक अभी तक आया नहीं है क्लास में, तो जिनको जो लोग स्टॉक मार्केट पढ़ते हैं वो थोड़ा जल्दी जरूर समझ जाएगा, बिकॉज वो लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने के टाइम पे ये सब डिटेल्स देखते हैं सर, मुझे पता है। तो digital revenues, market capitalisations, market में मतलब कितना कंपनी डिजिटल लेवल में रेवेन्यू कमाते हैं, ठीक है, टोटल परसेंटेज में। मार्केट कैपिटलाइजेशंस कितना है, मतलब कितना मार्केट में कैपिटल है इनका। रिटर्न ऑन इक्विटी, मतलब कंपनी जो मार्केट में कैपिटल डालते हैं उसके हिसाब से कितना रिटर्न कमाते हैं। मैं इसके डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ सर, मैं बस आपको दिखा रहा हूँ कि अकाउंट्स करके हमें क्या मिलता है। सर पता चले ना कि जैसे आ, क्रिकेट खेल जो खेलता है वो चार मारते हैं, छक्का मारते हैं, देखने में मजा आता है, लेकिन उसके पीछे एक दिन में चार छक्का नहीं लग जाता। चार छक्का लगाने से पहले ना आपको पहले क्रिकेट का नेट में जाके ना प्रैक्टिस करना होगा, पहले तो डिफेंस सीखना होगा। सही कि गलत सर बोलो? क्रिकेट या फुटबॉल जो भी हो, एक दिन में मार ग्राउंड में जाके आप फुटबॉल में गोल नहीं दे सकते, उसके पीछे ना आपका बहुत दिन का प्रैक्टिस चाहिए होता है। एनी काइंड ऑफ स्पोर्ट्स में भी वो ज़रूरत होता है। सिमिलरली ये जो आप अकाउंट्स में अभी देख रहे हो ना कि जो देख के बड़ा मज़ा आ रहा है आंखों में, भाई क्या देख रहे हैं, क्या कंपनी का डिटेल्स देख रहे हैं, लेकिन सर ये एक दिन में नहीं होता, इसके पीछे ना बहुत बड़ा मेहनत छुपा हुआ होता है।
समझ रहे हैं ना सर? इसके पीछे का मेहनत आप लोगों को समझ में आ रहा है कि एक दिन में नहीं बन जाता ये कंपनी का डिटेल्स, इसके पीछे बहुत मेहनत छुपा होता है, तब जाके आपको डिटेल्स, इसका कंपनी का कितना क्लाइंट का डिटेल्स वो भी अकाउंट्स करके पता चलता है सर, ठीक है। कितना क्लाइंट्स है, number of millions plus clients कितना, हंड्रेड, हंड्रेड मिलियन डॉलर का क्लाइंट्स कितना है वो भी पता चलता है। 28 ऐसा है जो 100 मिलियन यूएस डॉलर का क्लाइंट है, ठीक है। The year at a glance, मतलब इसमें कंपनी कितना रेवेन्यू किया है। ये देखो यहाँ पर क्या लिखा है, based on Ind A S consolidated financial statement. आप लोगों को बता दे सर, ये भी मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, किसी किसी का शायद हो गया है एक बार। इंड ए एस मतलब इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, ठीक है। रिवीजन होगा जिनका होगा और जिनका नहीं हुआ है वो एकदम फ्रेशली पड़ेगा। इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स ये न्यूली इशू हुआ है सर, ये लास्ट 3-4 साल से इंड ए एस का बड़ा बोलबाला हुआ है। पहले सर इंडिया Uh, मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो करता था, गैप फॉलो करता था sir, generally accepted accounting principles and global accounting standards एक होता था जो यूएस भी फॉलो करता था। लेकिन इंडिया अभी ना अपने बिजनेस पैटर्न के ऊपर डिपेंड करके इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बना दिया है सर, जो एकदम इंडियन बिजनेस के बेसिस पे बना हुआ है, ठीक है। और उसके साथ इंटरनेशनल सिस्टम को भी फॉलो किया गया है, तो डिस्कस करेंगे सर। तो ये जो भी आजकल ये एकदम लेटेस्ट है ना, तो जो भी यहाँ पर बन रहा है सब इंड एएस के बेसिस में बन रहा है। You can see share कि फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, इसमें कंपनी का रेवेन्यू, कंपनी का ग्रॉस प्रॉफिट, यहाँ पर 2019 और 20 में फ़र्क क्या है, कितना ग्रोथ हुआ है, अगर नेगेटिव है तो फिर नेगेटिव ग्रोथ कितना है, सब कुछ पता चलेगा आपको। ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना है, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है, ठीक है, based on Ind AS financial statement. ये एट ए ग्लांस है, ठीक है सर। मैं आपको ओरिजिनल पीएल भी दिखाता हूँ, मैं आपको ओरिजिनल पीएल भी दिखाता हूँ। ये बोर्ड्स रिपोर्ट है, मतलब जो कंपनी का बोर्ड है ना उनका रिपोर्ट है, ठीक है सर। मैं सब कुछ बताऊंगा नहीं अभी, कुछ चीज़ें मैं आपको स्किप भी करके जाऊंगा, जस्ट कुछ इंपॉर्टेंट एरिया जो इंपॉर्टेंट है। जैसे कंपनी में जब कोई ऑडिटर जाते हैं सर, तो ऑडिटर भी जाके कंपनी का पीएल बैलेंस शीट को चेक करता है, फिर वो ऑडिट करके आते हैं, है ना सर। जैसे कि मैं आपको शो करता हूँ, जस्ट अ मिनट सर, ये क्या है, एक सेकेंड सर रुको। ये स्टेटमेंट ऑफ पीएल दिख रहा है सर, ये स्टेटमेंट ऑफ पीएल है इन्फोसिस का, ठीक है। नॉट ओनली इन्फोसिस, मैं किसी भी कंपनी का आपको शो कर सकता हूँ। ये तो मैं इन्फोसिस के साइट में जाके वहाँ से 1920 को डाउनलोड किया, आप लोग भी कर सकते हो। ये देखो सर, ये क्या दिख रहा है, कंपनी का जो ऑडिटर है, जो अकाउंटेंट है, उनका डिटेल्स, ये कंपनी का बैलेंस शीट है, ठीक है। तो जिसके लिए हम लोग तरस जा, तरस जाते हैं कि बैलेंस शीट टैली नहीं किया, टैली नहीं किया। अल्टीमेटली ये balance sheet, PL, cash flow statement, ये सब बनाना पड़ता है। ये देखो सर, ये जो ऑडिटर है ना वो ऑडिट किया है, जैसे Deloitte Haskins and Sells private LLP, ठीक है। डेलॉइट बहुत फेमस बिग फोर है, जैसे पीडब्ल्यूसी, डेलॉइट, आप लोग नाम जरूर सुने होंगे, ठीक है, उनमें से है ये डेलॉइट। अगर आप लोग भी बड़े अच्छे से पढ़ाई करोगे, ठीक है, तो जिनको जॉब करने का शौक है वो डेलॉइट के लिए जा सकते हो, इवन ट्रेनिंग भी चालू कर सकते हो। डेलॉइट, पीडब्ल्यूसी, और क्या है सर, जे ई एंड वाई, ठीक है, ई एंड वाई, और एक है के पी एम जी, हाँ वेरी गुड सर, के पी एम जी, ठीक है।
KPMG KPMG.
ये जो बिग फोर के नाम पे जाना जाता है सर, ठीक है। आप लोग भी अगर अच्छे मतलब जैसे ग्लोबल नॉलेज के साथ आगे बढ़ोगे ना तो आप लोगों के पास भी मौका है, ठीक है। साथ में अच्छा रिजल्ट्स भी करना चाहिए और अपने आप को एकदम तंदुरुस्त बनाना चाहिए। सी एस सी ए में दोनों के लिए बड़ा अच्छा मौका होता है। इवन CS को भी आजकल मौका दे रहे हैं लीगल मैटर के लिए। ओके सर, ठीक है सर, ये जरूरी है, मैं बोलते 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 हुए चलता हूँ, डोंट वरी। अच्छा, तो फिर ये कंपनी का पीएल बैलेंस शीट भी कंपनी यहाँ पर शो करता है। बेसिक्स में मैं अंदर नहीं जा रहा हूँ सर, आप बात मेरा समझना, ठीक है, मैं डिटेल्स में नहीं जा सकता अभी। एनालाइज तो मैं बोला ना सर, फंडामेंटल लेवल में शेयर मार्केट क्लास में चर्चा हो सकता है, हर एक चीज़ का मतलब होता है, इसमें कंपनी का फ्यूचर भी समझा जाता है। जो लोग स्टॉक में सही तरह से इन्वेस्ट करना चाहता है ना, वो इसको समझना जानता है, वो समझना सीख, सीख भी सकता है, ठीक है, जिसको हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस भी बोलते हैं। बैलेंस शीट का पूरा डिटेल्स, कंपनी का पूरा इक्विटी, लायबिलिटी, ठीक है, everything you will get here. PL भी पता चल जाएगा आपको, ठीक है। फिर आपको नीचे थोड़ा सा आओगे ना, आपको कैश फ्लो भी दिख जाएगा। एक सेकेंड रुको, कैश फ्लो भी दिख जाएगा। जो आप लोग सीखना चाहते हो ना, जो आप लोगों को सिखाया भी जाता है, तो कंपनी का जब भी स्टेटमेंट का बात आता है ना, तो उसमें PL, balance sheet and cash flow statement को ही ज्यादातर, मतलब वही है मेनली कंपनी का मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ओके सर, समझ में आ रहा है आप क्या बताने का कोशिश कर रहे हो, हम लोगों के दिमाग में थोड़ा ही सही जा रहा है। ये सर देखो, statement of cash flow. Cash flow में क्या होता है ना, कंपनी कितना इनकम कर रहा है, कितना सॉरी कंपनी के पास कितना कैश आ रहा है, क्रेडिट वाला कुछ भी नहीं आता, पूरा का पूरा जो कंपनी पेमेंट करता है और जो कंपनी के पास कैश फ्लो होके आते हैं उसका डिटेल्स यहाँ पर रहता है। तो अगर पॉजिटिव कैश फ्लो है, नेगेटिव कैश फ्लो है, वो भी यहाँ पर से पता चल जाता है। लेकिन उसके लिए आपको अकाउंट्स करना पड़ेगा। यहाँ पर मैं और एक डेटास भी रखा सर, ये लैंड रोवर एंड जैगुआर का, टाटा मोटर्स का है सर। ये मैं पहले भी कभी पढ़ा है क्लास में, इसलिए मैं सोचा आज कुछ न्यू यूज़ करता हूँ। तो ये देखो सर, ये लैंड रोवर जैगुआर का है, इसमें भी लैंड रोवर जैगुआर का कितना रेवेन्यू है, कितना प्रॉफिट का डिटेल्स है, ये आप लैंड रोवर जैगुआर का जो टाटा का जो ब्रांड है ना सर, वहाँ से आप इसका डिटेल्स पता कर सकते हो। उसका भी PL, balance sheet, everything you will get here, ठीक है। जस्ट आपको समझाने के लिए और कुछ नहीं था। चलो सर, फिर जरूरी होगा फिर बीच बीच में मैं बताऊंगा, लेकिन सर चलो मेन पॉइंट में बात करते हैं। क्यों दिखा रहे थे इतना सारा चीज़ें, क्या मेरा दिमाग खराब हो गया था क्या? नहीं सर, देखो अब देखो सर, अब, अब जब आपको अकाउंटिंग पढ़ाऊंगा बेसिक चीज़ें, तो प्रोसीड्योर ऑफ अकाउंटिंग में आपके दिमाग में एकदम फटाफट दी जाएगा। देखो sir, generating financial information, I think मुझे इसके बारे में और क्या बोलना है, इतना देर से तो फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को ही जनरेट कर रहे थे, और यूजिंग द फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। तो अकाउंटिंग का मेन कॉन्सेप्ट क्या हो गया, generating financial information and using the financial information. फिर जैसे ही मैं जनरेटिंग में बात कर रहा हूँ तो उसमें क्या क्या आ जाएगा, आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा, आपको क्लासीफाई करना पड़ेगा, आपको समराइज करना पड़ेगा, आपको एनालाइज करना पड़ेगा, आपको इंटरप्रेट करना पड़ेगा, एंड लास्ट में जाके आप कम्युनिकेट करना, ठीक है। जैसे अभी हम लोग क्या कर रहे थे, हाँ सर, अभी हम लोग क्या कर रहे थे, जस्ट दो मिनट पहले इन्फोसिस का क्या देख रहे थे हम लोग? कम्युनिकेट कर रहे थे ना सर? हाँ, इंटरप्रिटेशन तो, हाँ बोलो।
नहीं, क्या देख रहे थे इन्फोसिस को?
हाँ, इंटरप्रेट एंड कम्युनिकेशंस करने का कोशिश कर रहे थे। Very good sir, interpret and communication करने का कोशिश कर रहे थे। तो बेसिकली अकाउंट्स का मेन कॉन्सेप्ट तो ही है प्रोसीड्योर ऑफ अकाउंटिंग, लेकिन उससे पहले सबसे पहले तो रिकॉर्डिंग करना पड़ेगा आपको, क्लासीफाई करना पड़ेगा। जब रिकॉर्डिंग का बात आ जाता है तभी हम लोग वो जर्नल, लेजर ये सब बात करते हैं सर, ठीक है। जर्नल, लेजर ये सब हो जाता है आपका रिकॉर्डिंग ऑफ अकाउंट्स, ठीक है। फिर किसको कौन से अकाउंट में डालना चाहिए, ठीक है, क्लासीफाई करना, फिर उसके हिसाब से समराइज करना, फिर धीरे धीरे यूजिंग में आ जाएगा एनालाइज करना, इंटरप्रेट करना, कम्युनिकेट करना। एंड उसके बाद आपको देखो यहाँ पर आपका कुछ इनपुट आएगा, ठीक है, और कुछ आउटपुट आएगा। इनपुट में आप क्या देते हो सभी डिटेल्स में चर्चा करेंगे सर, बट बिफोर that एक बार थोड़ा सा हम लोग चार्ट को समझ ले। इनपुट में आपको क्या देना पड़ेगा, इकोनॉमिक इवेंट्स। इनपुट में क्या आता है, इनपुट में economic events, transaction measured in financial terms. जो भी इकोनॉमिक इवेंट होता है, इकोनॉमिक इवेंट कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जैसे यहाँ पर आप लैंड, लैंड रोवर एंड जैगुआर का देखो कि लैंड रोवर एंड जैगुआर जो है, ये देखो सर, ये, ये भी एक इकोनॉमिक इवेंट है कि wholesale excluding our China joint venture. अगर आपको दिखाई दे रहा है, आप लोग जरूर आंख लगा सकते हो थोड़ा सा, ठीक है। ये चाइना के साथ भी इनका बिजनेस चलता है। ये retail sales including our China joint venture और ये आउट, मतलब आउटसाइड चाइना जॉइंट वेंचर, मतलब चाइना के साथ जो बिजनेस होता है चीन के साथ, उनके साथ जो टोटल आउटपुट होता है, मतलब कितना total Land Rover and Jaguar sale हुआ है उसका डिटेल सही है। पाँच lakh five lakh eight thousand six fifty nine और ये है four lakh seventy five thousand nine fifty two. तो ये क्या हो गया सर, ये इवेंट है कि इतना टोटल मेरा प्रोडक्शन होके निकल रहा है, ये सब इवेंट में पता चलता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी का कि कितना, मतलब कंपनी का पूरा का पूरा पर्पस क्या है, एवरीथिंग, हर चीज़। यहाँ पर आपको मैं थोड़ा सा अगर परसेंटेज ऑफ चेंज दिखाऊं, अगर दिखाई दे रहा है तो, कि कंपनी का पूरा डिटेल्स है यहाँ पर। ये तो थोड़ा सा समरिटिकली है लैंड रोवर जैगुआर का, जस्ट लुक किया, अगर आप लोग थोड़ा सा भी नज़र रखोगे ना दिखेगा। ये देखो सर, नॉर्थ अमेरिका में कितना सेल करता है, ठीक है, यूरोप में कितना सेल करता है, उसका पूरा परसेंटेज दिया हुआ है। सबसे ज़्यादा सेल कंपनी का नॉर्थ अमेरिका में होता है, यूरोप में होता है 21, यूके में 21, चाइना में 17.7, बाकी दुनिया भर में 14.9। तो कंपनी सेल करता है, उसके बेसिस में कंपनी का इवेंट जनरेट होता है, ट्रांजैक्शन जनरेट होता है। तो economic events and transaction measured in financial term, जो भी होता है उसको फाइनेंशियल टर्म्स में मेजर करना है, बेसिकली मॉनेटरी वैल्यू में। इन सिंपल यही है कि भाई जहां भी सेल करो, चाइना में करो, यूके में करो, ठीक है, जहां भी आप प्लांट लगाओ, जो भी करो, जहां पर भी न्यू मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट ओपन करो, डजेंट मैटर उसका फाइनेंशियल टर्म्स क्या है, फाइनेंशियल मेजरमेंट क्या है, वो है आपका अकाउंटिंग में इनपुट। फिर वो जो भी आप इनपुट डालते हो ना सर, उस इनपुट को आप अकाउंटिंग साइकिल में ट्रांसफर करते हो, चाहे वो इन्फोसिस का काम हो या टाटा मोटर्स जैसे बिजनेस हो, व्हाटएवर। फिर आपको आउटपुट, अच्छा अकाउंटिंग साइकिल में क्या क्या हो जाएगा, जब अकाउंटिंग, जब इनपुट दे दिया ना, फिर साइकिल में क्या होगा ये देख लो एक बार, ठीक है, पूरे अकाउंटिंग प्रोसेस को एक बार देख लो। आपको रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन करना है in the books of original entry, फिर posting into the ledger. Original entry मतलब जर्नल के बारे में बोल रहा है sir, in the books of original entry मतलब जर्नल के बारे में बोल रहा है। जैसे आप जर्नल में पुट करते हो, फिर उसके बाद आपको पोस्टिंग टू लेजर करना पड़ेगा, फिर प्रिपरेशन ऑफ ट्रायल बैलेंस करना होगा, एंड फिर ट्रायल बैलेंस से आपका बन जाएगा final account. Final account means वही ना सर, पीएल बैलेंस शीट। हाँ सर, फाइनल अकाउंट्स मतलब पीएल बैलेंस शीट वगैरह यही होता है ना, PL balance sheet and cash flow statement, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट होता है। और आपका आ, क्या बोलते हैं पीएल एंड बैलेंस शीट जो है, यही हम लोग नॉर्मली फाइनेंशियल स्टेटमेंट मतलब फाइनल अकाउंट्स के बारे में जानते हैं। आप लोग बचपन लेवल में मतलब छोड़, जब आप लोग इलेवन ट्वेल्व में पढ़ते थे तो आप एक लोग एक वर्ड यूज करते थे, ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट, है ना। तो आजकल क्या होता है ना, ट्रेडिंग वर्ड थोड़ा सा मैन्युफैक्चरिंग लेवल में ही यूज होता है, बाकी टाइम पे income statement and balance sheet के नाम से बात चलता है। Income statement and balance sheet, ये दोनों वर्ड ज्यादा फेमस चलता है मार्केट में, ठीक है। ये देखो मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ, ये this is the balance sheet. आज ना ये वाला पेज थोड़ा सा देरी कर रहा है, पता नहीं क्यों। ये बैलेंस शीट, ठीक है, इसके नीचे पीएल है, तो ये हो जाएगा आपका फाइनल अकाउंट्स का पार्ट। लेकिन ये सबसे लास्ट में बनेगा, सबसे लास्ट में बनेगा। बिफोर that आपको जर्नल एंट्री करना हुआ था, लेजर पोस्ट करना हुआ था, ट्रायल बैलेंस बनाना हुआ था, फिर जाके आप फाइनल अकाउंट्स बना पाए। एंड आफ्टर that output में आ जाएगा communicating information to the users. तो point to be noted sir, who are the users of accounting information, इसका भी नॉलेज आप देख लो कि अल्टीमेटली ये अकाउंट्स का डिटेल्स किसके काम आता है। ऑब्वियसली ये पॉइंट बड़ा इंटरेस्टिंग एरिया है, ठीक है सर, कि अकाउंट्स का डिटेल्स अल्टीमेटली इतना सारा प्रोसेस हुआ, ये प्रोसेसिंग में चला गया, इसको अकाउंटिंग साइकिल, ये पूरा का पूरा अकाउंटिंग साइकिल है और ये आपका हो गया प्रोसेसिंग एक्चुअली, ठीक है। ये प्रोसेस होने के बाद जब आउटपुट आया, आउटपुट में जो भी अकाउंट का डिटेल्स आया, जिसको कम्युनिकेटिंग इंफॉर्मेशन टू यूजर्स। अब ये जो अकाउंट्स बन गया, जैसे हम लोग अभी इन्फोसिस और जैगुआर लैंड रोवर का देख रहे हैं, तो इसमें इंटरनल यूजर्स कौन है, मतलब जो कंपनी के अंदर का लोग है उनको भी चाहिए अकाउंट्स का डिटेल्स, और जो कंपनी के बाहर का लोग है उनको भी चाहिए अकाउंट्स का डिटेल्स। जो जो अंदर का है उसमें आ जाता है आपका board of directors, partners, managers, officers, इनको चाहिए अकाउंट्स का डिटेल्स। बिकॉज सर कोई बताएगा मुझे कि इंटरनल यूजर्स अकाउंट्स का डिटेल्स लेके क्या करेगा?
बोलो ना सर, इंटरनल यूजर्स अकाउंट्स का डिटेल्स लेके क्या करेगा?
Managerial decision making.
Thank you sir. और किसी को कोई कुछ बोलना है? विशाल ने कहा है मैनेजरियल डिसीजन मेकिंग। बाकी और कोई कुछ कहना चाहते हो? बोलो सर।
सर দেখবে টার্গেটসগুলো ফুলফিল হচ্ছে নাকি।
Obviously that is including in managerial decision making.
return.
Very good sir. Ultimately जो कंपनी के डायरेक्टर्स हैं, जो कंपनी के पार्टनर्स हैं, जो कंपनी के मैनेजर्स हैं, जो कंपनी के ऑफिसर्स हैं, ऑफिसर्स जैसे ऑफिसर्स सबसे लोअर लेवल में काम करते हैं। ऑफिसर्स का काम है कि भाई उनको जो टास्क दिया गया था क्या उसने किया है। मैनेजर के पास जो मैनेजमेंट पावर था, मतलब वो क्या प्रॉपरली मैनेज कर पाया अपने बिजनेस को, ठीक है, क्या प्रॉपर, अल्टीमेटली देखो बिजनेस का अल्टीमेट रिजल्ट क्या होना चाहिए, कंपनी प्रॉफिटेबल हो। लेकिन सर क्या एथिकल, एथिक, एथिक्स फॉलो करोगे या अनएथिकल कुछ भी कर दोगे? मतलब प्रॉफिट करने के लिए क्या इलीगल काम कर लोगे क्या, या क्या करना चाहिए? मतलब प्रॉफिट के लिए कुछ भी कर देगा, ऐसे तो नहीं ना। अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट करना है, बट इसके लिए ऐसा तो नहीं ना कुछ भी कर देंगे। रूल में रह के, एथिक्स में रह के काम करना होगा। जो भी एथिकल स्टैंडर्ड है फॉलो करना है। लॉ में एथिक्स पढ़ाया जाता है इसीलिए, ठीक है, कि what is ethics in business. तो हर, हर तरह का एथिक्स फॉलो करके, मतलब एथिक्स का मतलब होता है कि एक्चुअली जो करना चाहिए और जो नहीं करना चाहिए, ठीक है। मतलब जो करना चाहिए मतलब आपका जो धर्म है वो आपको करना चाहिए, ठीक है। जो आपका धर्म है, धर्म मतलब, अरे सर यहाँ पर धर्म का मतलब आप वो, अ, हिंदू मुस्लिम क्रिश्चियन मत कर लेना। धर्म मतलब आपको जो टास्क दिया गया है, आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो आपका धर्म होता है, ठीक है। जैसे सिंपल जो क-, कर्म करते हैं हम लोग, कर्म ही आपका धर्म होता है। जैसे कि जो पुरोहित है वो पूजा करते हैं, जो कसाई है वो, अ, क-, काटते हैं, अ, जो, जो भी लोग यूज करते हैं, तो उसका धर्म है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बेसिकली वही बात है कि जो भी मैनेजर है उसको जो टास्क दिया गया था क्या वो परफॉर्म कर पाया, ठीक है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो कंपनी के हेड में होते हैं, इनका चिंता तो सबसे ज्यादा होगा सर, क्योंकि कंपनी इन्हीं का है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मतलब उन्हीं का कंपनी है, वो तो देखेगा ना कि भाई बिजनेस सही तरह से जा रहा है कि नहीं जा रहा है, प्रॉफिटेबल हो रहा है कि नहीं हो रहा है, जो टारगेट है वो अचीव कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। तो इसलिए इंटरनल यूजर्स के लिए अकाउंट्स बहुत टॉप क्लास कॉन्सेप्ट रखता है सर। बिना अकाउंट्स का वो कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकता, चाहे उसके पास कितना भी बड़ा कुछ हो जाए, मुश्किल में पड़ जाएगा। जैसे चलो मैं आपको एक कंपनी के बारे में बात करता हूँ। जो लोग शेयर मार्केट अपडेट रखते हो, क्या उनको पता है रिसेंटली एक बहुत अच्छा कंपनी मार्केट में लॉन्च हुआ है, स्टॉक अच्छा गेन दिया है, लेकिन कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है। कोई बता सकता है क्या? प्रिया को मेरा आवाज आ रहा है कि प्रिया बता सकते हो मैं किस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ? कंपनी का स्टॉक लिस्टेड हुआ है लेकिन कंपनी उतना प्रॉफिटेबल नहीं है।
ये कंपनी के बारे में आप लोग सुने हो सर? हेलो, नज़ारा टेक्नोलॉजीज,
হ্যাঁ স্যার।
ये एक गेम बनाने वाला कंपनी है इंडिया का। क्या करता है सर? गेम बनाता है। इसका स्टॉक का दाम था, मतलब जिस टाइम पे ये लिस्टेड हुआ, अगर मैं आपको शो करूं आपको अभी दिख जाएगा, जस्ट लुक। हाँ सर, मैं आपको स्टॉक मार्केट नहीं पढ़ा रहा हूँ, फिर से बता रहा हूँ, जस्ट मैं आपको अकाउंट का कॉन्सेप्ट बताने के लिए जो भी ज़रूरी है वो बता रहा हूँ। This is not a stock market class at all. Nazara Technologies दिख रहा है सर? ये देखो, ये देखो सर, नज़ारा टेक्नोलॉजीज क्या दाम में मार्केट में आया? 1100 से 1101 पे, यही दाम था। जो जिसने भी खरीद के जिसको भी मिला, हार्डली 1100 1101 के बीच में ही दिया, या तो 1100 या तो 1100.5 या तो 1100 1101। लेकिन ये कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हुआ करीब 1500 के आसपास, जो भी आप देख पा रहे हो 1500 के आसपास कंपनी लिस्टेड हुआ मार्केट में। उसके बाद कंपनी धीरे धीरे लास्ट पाँच दिन में, ये देखो अगर आप, ओ सॉरी, करीब 2000 के आसपास लिस्टेड हुआ क्या, I think यही होगा, मुझे थोड़ा सा मैं भूल गया था, ठीक है। डबल दाम के आसपास, राकेश झुनझुनवाला का भी स्टॉक इसमें है, लेकिन कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है सर। मैं आपको शो करता हूँ कंपनी का डिटेल्स अगर मुझे मिल जाए, एक सेकेंड रुको, कहाँ गया, कहाँ गया नज़ारा कंपनी का, ये देखो फाइनेंशियल ईयर एंड दिखाई दे रहा है क्या? ये मैंने एक नज़ारा का एक थोड़ा सा नज़ारा टेक्नोलॉजीज जो है, जो बेसिकली क्या करते हैं सर, गेम बनाते हैं, ठीक है, mobile games. Nazara Technologies is leading India-based diversified gaming and sports media platform with a presence in India and across emerging and developed global market as Africa, North America, with offering across the interactive gaming, esports and gamified early learning ecosystem. ठीक है, जिसमें इंक्लूडिंग WCC, ये सब गेम क्या आप लोग नाम सुने हो? मुझे तो इतना पता नहीं है। WCC, कैरम क्लैश, कीडोपिया, नाम सुने हो क्या आप लोग? नॉडविन, स्पोर्ट्स कीड़ा, ई स्पोर्ट्स,
স্যার ডাব্লিউসিসি আর ক্যারাম ক্লাসটা শুনেছি।
अच्छा सुने हो। ई स्पोर्ट्स मीडिया नाम सुने हो ई स्पोर्ट्स मीडिया का?
স্পোর্টস কি শুনেছি।
स्पोर्ट्स कीड़ा सुने हो, वेरी गुड सर। हला हल, हाला प्ले, कुनामी इन स्किल बेस्ड, जो भी हो, फैंटेसी, ठीक है। राकेश झुनझुनवाला जो इंडिया का बहुत ही फेमस, मतलब बुल मार बोला जाता है उनको, ठीक है, वो इस कंपनी में करीब 11.51% स्टेक लिया है। बट अगर आप करंट हालत देखो कंपनी का, मार्च 2018 में कंपनी का रेवेन्यू था 181 करोड़ का, ठीक है, लेकिन इसका पैट देखो सर, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का हालत देखो 1.083, मतलब सारा का सारा प्रॉफिट दे देने के बाद, मतलब सारा का सारा टैक्स वगैरह सब कुछ दे देने के बाद कंपनी के पास हार्डली 1 करोड़ बचता था। 2019 में थोड़ा बिजनेस अच्छा किया था, लेकिन 2000 मार्च 2020 में कंपनी का प्रॉफिट तो जो नेगेटिव प्रॉफिट है, 26 करोड़ का नेगेटिव प्रॉफिट है, मतलब लॉस में है कंपनी।
ठीक है। 6 मंथ्स एंडेड सितंबर 30 2020 में ये कंपनी का थोड़ा सा डेवलप हुआ है। 26 करोड़ का लॉस जो था वो 10 करोड़ के लॉस में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का जो हालत है, मतलब नेगेटिव प्रॉफिट का हालत थोड़ा डेवलपमेंट किया है, ठीक है। कंपनी का रेवेन्यू भी ग्रोथ हुआ है कंपेरेटिवली, और ये तो 6 महीने का है तो इसमें भी कंपनी का ग्रोथ दिख रहा है, ठीक है सर। तो बेसिकली ये क्या कर रहा है, ये मैं अकाउंट्स का फाइनेंशियल डेटा को आपके साथ एनालाइज कर रहा था, ठीक है। और मैं आपको ये बताने का कोशिश कर रहा था कि जब भी हम लोग किसी भी कंपनी का डिटेल्स देखें तो अभी इंटरनल यूजर्स क्या है, जो भी नज़ारा टेक्नोलॉजीज का इंटरनल यूजर्स है, ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, वो क्या सोचेगा, उसको क्या सोचना चाहिए कि कंपनी में, कंपनी को तो स्टॉक मार्केट लिस्टेड कर दिया, फर्स्ट टाइम स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हो गया, अब लोग इस पे इन्वेस्ट करेगा, ठीक है। लोग मतलब कौन, ऑब्वियसली एक्सटर्नल यूजर्स, ठीक है। जो इन्वेस्टर्स है वो इन्वेस्ट करेगा कंपनी में, जो लोन देता है कंपनी को बिजनेस बढ़ाने के लिए, लाइक बैंक वगैरह, ठीक है, बैंक हो जाएगा, डिवेंचर वाले हो जाएगा, नाम सुने हो ना सर, बैंक तो लोन देता है, डिवेंचर वाले भी लोन देते हैं, ठीक है, प्रेफरेंस वाले भी शेयर या इन्वेस्ट करते हैं, इक्विटी एंड प्रेफरेंस तो इन्वेस्टर हो गया, equity share holder and preference वाले इन्वेस्टर हो गया, लेंडर बैंक हो गया, डिवेंचर वाले हो गया, सप्लायर मतलब जो कंपनी को रॉ मटेरियल सप्लाई करता है, गवर्नमेंट एजेंसीज जिसके थ्रू से काम बन सकता है, और कस्टमर्स, ठीक है। कस्टमर्स को भी कंपनी का प्रोडक्ट खरीदने से पहले उसका डिटेल्स के बारे में जरूर कुछ जानकारी हो जाना चाहिए। तो ये हो जाता है सर कंपनी का एक्सटर्नल यूजर्स। और इंटरनल यूजर्स क्या सोच रहा है नज़ारा टेक्नोलॉजीज का कि भाई कंपनी का प्रॉफिट तो नेगेटिव में है, अगर जब जितना जल्दी जल्दी हम प्रॉफिट को ठीक ठाक कर पाएंगे, मतलब ऐसा कुछ पॉलिसी लेना चाहिए, ठीक है, ताकि कंपनी का प्रॉफिट पॉजिटिव हो जाए और जो लोग कंपनी में इन्वेस्ट किया है, 1000 का इन्वेस्ट करके 2000 का गेन किया है सर एक दिन में, ठीक है, क्योंकि जैसे झुंझुनवाला, राकेश झुंझुनवाला जो क-, इंडिया का, अ, मतलब वॉरेन बफेट कहा जाता है, उनका भी मानना है कि कंपनी का फ्यूचर बहुत टॉप लेवल है, तो दैट्स वाई कंपनी में ग्रोथ आया है। लेकिन अगर कंपनी ज़्यादा कुछ नहीं दिखा पाए शॉर्ट रन में या लॉन्ग फ्यूचर में, तो कंपनी का धीरे धीरे क्या होगा सर, ये जो शेयर का प्राइस देख रहे हो ना, ये धीरे धीरे फिर से नीचे गिर जाएगा, ठीक है, और हालत खराब हो जाएगा। लेकिन यही देखना है इंटरनल यूजर्स को कि अकाउंट चेक करके बिजनेस का हालत को जब हम लोग देखेंगे, एक तरफ आपको क्या करना है, बिजनेस करना है, उसके लिए आपके अंदर टेक्नोलॉजी चाहिए। आप समझ रहे हो ना सर, मैं नज़ारा के बारे में बात कर रहा हूँ, एक कंपनी के बारे में बात करने से ना आपको समझ आ जाएगा कि अकाउंट्स उसको कैसे हेल्प कर सकता है। कंपनी तो टेक्नोलॉजिकल बेस्ड कंपनी है, तो टेक्नोलॉजी में आपको इनोवेशन चाहिए, वर्ल्ड क्लास इनोवेशन चाहिए जो कंपनी को ऑब्वियसली आउटस्टैंड करके रखेगा, मतलब बाकी कंपटीटर से अलग रखेगा, ठीक है, इंडियन मार्केट में एक बहुत बड़ा जगह बना लेगा।
ऑब्वियसली एक बहुत अच्छा फ्यूचर है कंपनी के पास। तो टेक्नोलॉजी चाहिए, इनोवेशन चाहिए, ये तो टेक्नोलॉजिकल पार्ट है जो साइंस वाले बंदे हैं उसका काम है। जो आर्टिस्टिक नेचर के लोग हैं, आर्ट, ठीक है, मतलब एक गेम जब प्लेटफॉर्म ओपन होता है ना, उसमें बहुत सारा आर्टिस्टिक कॉन्सेप्ट होता है सर, जिसका आर्टिस्टिक कॉन्सेप्ट जितना अच्छा है वो लोग भी देखेगा कि भाई कंपनी का गेम को किस तरह से आर्ट किया जाए, एक कार्टून का ड्राइंग कैसे होना चाहिए, ये आर्टिस्टिक मैटर है सर। और साइंस उसको प्रोग्राम करेगा और फिर गेम लॉन्च करेगा। क्या मैं सही बोला ना सर? मैं उतना ज़्यादा गेम तो नहीं खेलता, बट मुझे ऐसा लगता है कि गेम के अंदर जो भी चलता है उसके अंदर जो भी ग्राफिक डिज़ाइन वगैरह है, डिज़ाइन के लिए you must have a artistic knowledge. And when you want to make it a software, okay, then उसके पास आपको प्रोग्रामिंग का मतलब सॉफ्टवेयर डिजाइनिंग का मतलब सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग का नॉलेज चाहिए। एंड आफ्टर that उसको आपको सेल करना है मार्केट में, तो फिर आपको कॉमर्स का प्रॉपर लेवल का नॉलेज चाहिए, ठीक है। फाइनेंस मतलब आपको पैसा जुगाड़ भी करना है, लोगों को सेल भी करना है, कुछ पैसा मार्केट में बाकी भी रहेगा, लेकिन जितना देर तक पैसा नहीं मिलेगा तब तक बिजनेस को रन कैसे करवाना है, you have to know this. Marketing भी आपको सीखना है, जो भी कॉमर्स का एक बहुत बड़ा पार्ट है। तो दीज आर द थिंग्स जो अल्टीमेटली आपको टेक्नोलॉजी तो आपको साइंस का काम है, आर्ट्स का भी काम है, लेकिन जब आपका कंपनी का डिटेल्स चाहिए होगा तो वो आपको कौन अवेलेबल करेगा? वो आपको अकाउंट से अवेलेबल करेगा, ठीक है, कि भाई दिखाओ कंपनी का क्या सिचुएशंस है, और इंटरनल या एक्सटर्नल यूजर्स को दिखाओ कि भाई क्या सिचुएशंस है। तो this is all about accounting concept, ठीक है, जो Accounting system ही आपको दिखाएगा कि भाई ये है हालत। अब देखो सर, मैं आपको इतना देर से जो भी बातें कर रहे हैं ना, इसको अगर मैं थोड़ा सा किताबी भाषा में बात करूं, ठीक है, जस्ट मैं इतना देर से मैं प्रैक्टिकल लेवल पे आप लोगों को बात कर रहा था, बस सेम पॉइंट को मैं थोड़ा किताबी लेवल पे बात करूंगा। चलो देख लेते हैं। Every individual performs some kind of economic activity. A salaried person gets salary and spends by, uh, buy provisions and clothing for children, education, construction of house, है ना? A sports club formed by a group of individuals, a business run by an individual or a group of individuals, a local authority like Calcutta Municipal Corporation, Delhi Development Authority, governments, either central or state, all are carrying some kind of economic activity. Economic activity हर जगह चल रहा है, चाहे एक सैलरीड पर्सन से लेके दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी तक, हर जगह में कुछ ना कुछ सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट भी कर रहा है, सब कुछ ना कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटी चल रहा है। Not necessarily all the economic activities are run of individual benefit. ऐसा जरूरी नहीं है कि सारा का सारा इकोनॉमिक एक्टिविटी इंडिविजुअल बेनिफिट के लिए हो। Such economic activities may create social benefit, that is benefit for the public at large. Anyway, such economic activities are performed through transactions and events. जो भी करो, चाहे नज़ारा टेक्नोलॉजीज का बिजनेस करो, ठीक है, उसमें भी आपको ट्रांजैक्शंस करना चाहिए, या सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट का कुछ काम करो, जैसे यहाँ पर अपने बंगाल में या मोदी सरकार ने जो भी करता है, चाहे ममता दीदी करे, चाहे मोदी सरकार करे, जो भी करे, वो लोग कुछ ना कुछ पब्लिक के लिए डोनेट करता रहता है। मतलब डोनेट नहीं बोलेंगे, ऐसे करते कि पब्लिक को कुछ सुविधाएं देते हैं। जैसे कि अगर जैसे बीजेपी गवर्नमेंट ने ऐसा बोला कि अगर बीजेपी गवर्नमेंट बंगाल में आएगा तो फिर वोमेन्स के लिए <clears throat> ट्रांसपोर्टेशन फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है सर, वो फ्री ऑफ कॉस्ट बोल रहा है, तो क्या ये इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है? I just want to ask कि वोमेन के लिए ट्रांसपोर्टेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है, but is this economic activity और नॉट? हाँ सर बोलो।
Sir non economic.
Non economic activity? अरे सर अकाउंटिंग, अरे वो फ्री में कर रहा है, वो फ्री में कर रहा है, आपको फ्री में मिल रहा है, लेकिन क्या उसके लिए खर्चा नहीं होगा?
सर फ्रीতে করছে তো।
ओहो, आप लोग बात को,
सर उसके लिए तो इकोनॉमिक एक्टिविटी उसका तो उसका तो सर खर्च हो ही ना रहा है उसका तो फाइनेंस जा ही रहा है ना उसमें।
हाँ सर वही तो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, वही तो मैं बोल रहा हूँ। मतलब ये आप इसके अंदर ये पब्लिक के लिए फ्री दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि पब्लिक एट लार्ज के लिए सर्विस हो रहा है, लेकिन क्या इसका हिसाब नहीं होगा? हाँ, क्या पेमेंट नहीं करना होगा सरकार को? हाँ, जैसे अगर मैं वेस्ट बंगाल में जो सरकारी बसेस चलता है, मैं नाम लिखता हूँ यहाँ पर एस बी एस टी सी, ठीक है, S B S T C online booking जो भी हो, जैसे कि ये आपका South Bengal State Transport Corporation, ठीक है, ये बंगाल का एक one of the, one of the आपका मतलब बुकिंग कंपनीज है, एस बी एस टी सी के नाम से चलता है, ठीक है। तो ये जैसे मानो कि ये बस, ठीक है, ये एस बी एस टी सी का बस है, कलकत्ता से बर्धमान जाना है, ठीक है। देखो यहाँ पर मैं रेड बस निकाल लिया, आप लोगों को सुविधा होगा देखने में। कलकत्ता टू बर्धमान जाओ, ठीक है, लास्ट बस कब से कितना तक है बुक करो, कलकत्ता से दुर्गापुर जाओ, ठीक है, बर्धमान से कलकत्ता जाओ, आसनसोल जाओ, नंद कुमार जाओ, मेचेदा जाओ, जहाँ जाना है जाओ आप। लेकिन मैं पूछ रहा हूँ कि अगर वोमेन्स के लिए सरकारी बस में, सरकारी बस में अगर वोमेन्स के लिए फेयर फ्री फेयर है, ठीक है, मतलब उनको कुछ मतलब देना नहीं पड़ेगा, फ्री फेयर है, तो जस्ट मैं पूछना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट उसके लिए पे नहीं करेगा उस अथॉरिटी को? नहीं तो ये अथॉरिटी चलेगा कैसे फिर?
करेगा सर।
ये जो एस बी एस टी सी जो अथॉरिटी है, South Bengal State Transport Corporation, bus routes and bus route जो अथॉरिटी है, ये तो एक कंपनी की तरह चलता है, एक ऑर्गेनाइजेशन की तरह रन करना पड़ता है। बस का मेंटेनेंस है, ड्राइवर का खर्चा है, सैलरी है, हेल्पर है, सब सरकारी लेवल में काम करता है। तो उनका खर्चा कहाँ से आएगा? टिकट के दाम से ही तो आता है। तो टिकट अगर गवर्नमेंट सब्सिडी दे रहा है, टिकट में गवर्नमेंट क्या कर रहा है?
टिकट में गवर्नमेंट क्या करना चाहता है? सब्सिडी देना चाहता है। ये एक्चुअली आजकल तो सर राजनीति होता है, जैसे कि हम लोग सब भीख मांग रहे हैं, हमें ये दे दो, हमें वो दे दो टाइप्स का, ठीक है, जो जितना ज्यादा दे सकता है। जैसे ममता दीदी ने किया ना, एकदम हाँ सब कुछ दे दिया। ममता दीदी तो ऐसे कुछ बाकी नहीं रखा, हर चीज दे दिया, हम लोगों को सब मिल गया, जिंदगी में और कुछ नहीं चाहिए हमें, ठीक है। जितना फ्री जरूरी था वो सब फ्री दे दिया, ठीक है, सबको फ्री में साइकिल दे दिया, ठीक है, सबको फ्री में आपका क्या बोलते हैं, पढ़ शादी करने का भी पैसा दे रहा है, उसका एक नाम भी है, मतलब अगर आप शादी करोगे तो उसके लिए भी सरकार आपको पच्चीस हजार करके देगा, ठीक है। पच्चीस हजार में कैसा शादी होता है मुझे नहीं पता, अल्टीमेटली ये पैसा से तो काम का कुछ नहीं होता, जो भी हो, लेकिन ये सब्सिडी चल रहा है, ठीक है, कन्याश्री, युवश्री, ठीक है। फिर यूनाइटेड नेशंस भी बोल रहे हैं कि वाह क्या कर रहा है, उसको पता ही नहीं है कि उसका यूज कहाँ चल रहा है। यूनाइटेड नेशंस एक बार इंडिया में आके तो देखे कि जो पैसा या जो भी दिया जा रहा है उसका रियल यूज कुछ हो रहा है कि नहीं, या फिर सिर्फ पॉलिटिक्स चल रहा है। हाँ, मतलब यूनाइटेड नेशंस ने दे दिया अवार्ड, क्या कर दिया, ऐसा थोड़ी ना होता है, ठीक है। जो भी हो सर, मैं जस्ट आपको बताने का कोशिश कर रहा हूँ कि व्हाटएवर जो भी करे, पैसा खर्चा तो होता है, फाइनेंशियल एक्टिविटीज तो हो रहा है, इसका अकाउंट मेंटेन होना चाहिए। अब सरकार करता है कि नहीं करता वो तो सरकारी जाने सर, स्पेशली बंगाल में तो सरकार का ऐसा सिस्टम चल रहा है काफी सालों से, यहाँ पर किसी को कुछ पता ही नहीं है कहाँ से इनकम होगा क्या पता, ठीक है, खर्चा करते जाओ और उल्टा पलटा, कोई मतलब ठिकाना नहीं है। Not only West Bengal, eastern parts of India का ही बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है, मतलब बंगाल, बिहार, फिर भी मुझे कभी कभी लगता है कि उड़ीसा पीछे है थोड़ा सा, लेकिन वो कहीं ना कहीं अपने आप को सुधारने के लिए ना बहुत मेहनत कर रहा है। It's my personal feelings and मैं कभी कभी कुछ देख के भी सीखा, लाइक भुवनेश्वर जाके देखा, कटक जाके देखा, ठीक है, उड़ीसा में जो भी टाउनशिप है, जो भी गांव है, काफ़ी डेवलप हो रहा है। उड़ीसा का प्रॉब्लम वो काफ़ी इंटीरियर में है, ठीक है, और समुंदर वगैरह का जो भी तूफान है बहुत ज़्यादा मुश्किल करता है उड़ीसा को, बट फिर भी मुझे लगता है कि ईस्टर्न इंडिया में उड़ीसा अपने आप को ना कंपेरेटिवली बेटर मेंटेन करता है। जो भी हो, बंगाल के पास तो है सब कुछ, बंगाल तो एकदम सीरियसली ऑलवेज गोल्डन, बट पता नहीं गोल्डन का होगा क्या। ओके सर, कंट्रोवर्सी नहीं करना है, यस I know, ठीक है। <laughs> सर आप अपना अपना ओपिनियन ना अपने पॉकेट में ही रख लो, हम लोगों के साथ ना ज़्यादा शेयर ना करो। अच्छा ठीक है, मैं अपने पॉकेट में रखता हूँ। चलो सर, आप लोगों को ट्रांजैक्शन इवेंट समझ में आ रहा है? ए स्नेहाशीष, तेरे को समझ में आया कि सरकार फ्री में दे रहा है, लेकिन क्या ये इकोनॉमिक एक्टिविटी तो हो रहा है? I am just asking,
Yes sir.
है ना? बिना पैसे का तुम ऑर्गेनाइजेशंस को कैसे रन कराओगे, तुम मुझे बताओ। हाँ, सरकार अगर उसके लिए कहाँ कहाँ से पैसा लाएगा, तो जो पैसा तुम मतलब वुमेन्स के टिकट से उठाते थे, गर्ल्स या वुमेन्स के टिकट से उठाते थे, वो पैसा तुम्हें कहीं ना कहीं सब्सिडी करना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। तो transaction is used to mean business performance of an act and agreement, while event is used to mean happening as a consequence of transactions result. तो बात को ध्यान से सुनना, ट्रांजैक्शन एंड इवेंट का फर्क को देखना। Such economic activities are performed through transaction and events. तो ट्रांजैक्शन क्या है? Transaction is used to mean a business performance of an act and agreement. जहां पर इवेंट क्या होता है? Used to mean a happening as a consequence of transaction. Transactions के कारण जो होता है दैट इज एक्चुअली इवेंट, ठीक है। तो while event is used to mean a happening as a consequence of transactions. Transactions करने के बाद जो घटना घटता है दैट इज बेसिकली इवेंट। जैसे बेसिकली आपको आपके घर में किसी का कोई फंक्शन है, लाइक मैरिज फंक्शन हो या बर्थडे फंक्शन हो, आपने क्या किया, एक घर को भाड़े पे लिया, ठीक है, जैसे होता है ना सर, लॉज को भाड़े पे लेके फंक्शंस वगैरह होता है, या फिर कोई बड़ा सा एक क्या बोलते हैं सर, फार्म हाउस भाड़े पे लेके होता है। तो आप जैसे ही ट्रांजैक्शंस कर लिए उसके बाद आप इवेंट कर रहे हो, या फिर जो भी वाइस वर्सा हो सकता है, आप पहले इवेंट कर लिए बाद में ट्रांजैक्शंस कर रहे हो, व्हाट एवर। तो बेसिकली ट्रांजैक्शंस के कारण, तो पहले वाला केस में अगर आप पैसा बाद में देते हो तो क्रेडिट ट्रांजैक्शन था, आप यूज कर रहे हो बाद में पेमेंट करोगे, लेकिन ट्रांजैक्शन हमेशा पहले होगा बाद में इवेंट होगा। आप बात समझ रहे आ रहे हैं सर, ट्रांजैक्शन एंड इवेंट का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है। पेमेंट करना होता है फिर शादी का फंक्शंस करना होता है। आप स्कूल में भर्ती होते हो, पेमेंट करते हो, फिर स्कूल आपको क्लास देता है, ऐसा ही चलता है ना। या फिर आप बाद में फिर पेमेंट भी आप आगे आगे भी करते रहते हो। बट ये जो ट्रांजैक्शन एंड इवेंट्स का केस है ये समझ में आ रहा है। स्कूल में जो हो रहा है वो इवेंट है, फंक्शंस में जो हो रहा है वो इवेंट है, लेकिन उसके लिए एक कहीं ना कहीं इकोनॉमिक एक्टिविटी है। आप बस में चढ़ रहे हो, पैसा दे रहे हो, आप बस आपको लेके जा रहा है, तो बस आपको जो लेके जा रहा है वो इवेंट है उसका, लेकिन आपने जो पेमेंट किया वो ट्रांजैक्शन है। ट्रांजैक्शन एंड इवेंट क्लियर है ना सर? अकाउंट्स का एकदम बेसिक एरिया। जब आप लोग ऑडिट करने जाओगे ना एज एन ऑडिटर, ठीक है, तो आपके दिमाग में हमेशा यही दोनों चीज सबसे पहले घूमेगा कि भाई ट्रांजैक्शन और इवेंट का हालत देखो, मतलब क्या इवेंट के कारण खर्चा हुआ था, कंपनी को कुछ सेल करना है, उसके लिए कंपनी कुछ परचेस करके लाया, तो परचेस का जो घटना था, परचेस जैसे सपोज मानो आपको होलसेल में बिजनेस करना है, आप क्या करते हो, बड़ा बाजार जाते हो, ठीक है, तो होलसेल बिजनेस से आप बड़ा बाजार जाके, ठीक है, बड़ा बाजार इन कोलकाता, ठीक है, आप बड़ा बाजार जो होलसेल एरिया है ईस्टर्न इंडिया का one of the largest market है सर, ईस्टर्न इंडिया का लार्जेस्ट है एंड एशिया का भी टॉप मार्केट में से एक माना जाता है बड़ा बाजार, ठीक है। तो बड़ा बाजार में आप विजिट करते हो, यहाँ पर जाके आपको जो जिस तरह का प्रोडक्ट जो चाहिए होलसेल दाम पे आप खरीद के लाते हो। कपड़ा मार्केट है, ठीक है, ये क्या है, कॉटन मार्केट है, ठीक है, आई थिंक जूट कुछ भी होगा, आई डोंट नो क्या है, ठीक है, देयर आर लॉट्स ऑफ, ये देखो भीड़ देख सकते हो आप, ठीक है, बहुत बड़ा बड़ा भीड़ होता है सर, होलसेल मार्केट इन बड़ा बाजार। तो बड़ा बाजार में जाके आप कुछ भी प्रोडक्ट वहां से लेके आते हो, तो जब आप जाते हो ना लेने, वो आपका इवेंट है। फिर उसको वहां पर जब आप ट्रांजैक्शन करते हो, परचेस करते हो, वो ट्रांजैक्शन है। फिर आप अपने लोकल एरिया में लेके आके उसको सेल करते हो, वो भी एक ट्रांजैक्शन है, लेकिन वो इवेंट भी है, ठीक है। तो ये ट्रांजैक्शन एंड इवेंट ना हैंड टू हैंड चलता रहता है, ठीक है। तो ये एक बेसिक एरिया है। चलो सर एक कुछ प्रोजेक्ट देखते हैं।
बेसिक बातें हैं लेकिन कुछ बातें अंदर छुपा रहता है। Individual invest 2 lakh for running a stationery business. On first January he purchase goods for rupees 1,15,000। ध्यान से सुनिएगा सर, ठीक है। And sales for rupees 1,47,000। तो प्लीज मुझे बताना कि ये जो इंडिविजुअल है ये कितने का गुड्स परचेस किया फर्स्ट जैन को? फर्स्ट जैन को कितने का गुड्स परचेस किया बोलो sir?
One lakh fifteen thousand.
1,15,000 का। सेल किया 1,47,000 का during the month of January. He pay shop rent for the month of 5,000। Shop rent payment किया 5,000 का। And finds that still he has goods worth rupees 15,000 in hand. ठीक है। The individual performs an economic activity. He carries on a few transactions and encounters with some events. Is it not logical that he will want to know the result of the activity? Obviously, ये जो पूरा घटना घटा है इसका रिजल्ट्स भी तो जानना है उसको। तो वो देख रहा है, we see that individuals who run the stationery business earns a surplus of rupees 42,000। ये देखा जा रहा है कि उसके पास करीब 42,000 के आसपास का सरप्लस बचा हुआ है। तो कैसे 42,000 आया इसका? उसने गुड सोल्ड किया एक लाख वन लाख फोर्टी सेवन का, उसके हाथ में गुड्स है वन लाख सॉरी फिफ्टीन थाउजेंड का, तो टोटल गुड्स कितना हो गया 1,62,000 का। उसमें से वो परचेस किया था 1,15,000 का गुड्स और शॉप रेंट पे किया था 5,000 का, तो कुल मिला के करीब 1,20,000 का खर्चा हुआ था उसका, और 1,60,000 का उसके पास गुड्स एंड सेल मिला के है। तो अल्टीमेटली उसके पास जो सरप्लस अमाउंट पड़ा हुआ है वो 42,000 मिला हमें 1,62,000 से 1,20,000 को लेस करने के बाद। तो इस तरह से ये एक बेसिक हिसाब था सर, एकदम वेरी बेसिक हिसाब, बट ये बेसिक अकाउंटिंग हिसाब भी हमें अकाउंट्स के बारे में बहुत कुछ बता के जाते हैं। Just like earning of rupees 42,000, earning of rupees 42,000 surplus क्या है, ध्यान से सुनिएगा। Earning of rupees 42,000 surplus is an event. Also having the inventories in hand is another event. आपके हाथ में 15,000 का STOCK पड़ा हुआ है, ये भी एक इवेंट है। While purchase and sale of goods, investment of money and payment of rent are transactions. बोलो सर, कुछ समझ में आया? इवेंट और ट्रांजैक्शंस का फर्क कुछ समझ में आया? 42,000 का सरप्लस जो आपके पास पड़ा हुआ है, दिस इज एन इवेंट। आपके पास जो 15,000 का STOCK पड़ा हुआ है, ये भी आपका इवेंट है, ये घटना है आपके लिए। लेकिन ट्रांजैक्शंस क्या है? जब आप परचेस किया था, जब आपने गुड सेल किया था, जब आपने बिजनेस पे मनी इन्वेस्ट किया था, जब आपने पेमेंट किया था, जब आपने रेंट दिया था, ये सब आपके लिए ट्रांजैक्शंस है। तो ट्रांजैक्शंस हुआ और फिर जाके आपने देखा कि अरे भाई 15,000 का गुड्स तो अभी भी पड़ा हुआ है मेरे पास। आप देखा कि अरे भाई 42,000 का सरप्लस तो मेरे पास पड़ा हुआ है, तो ये आपको इवेंट के साथ कनेक्ट कराया। हाँ sir, please tell me sir, ये ट्रांजैक्शन एंड इवेंट का जो स्टोरी था, छोटा सा स्टोरी है, एक छोटा सा स्टेशनरी बिजनेसमैन की कहानी जिसमें इवेंट एंड ट्रांजैक्शंस को हम लोग आइडेंटिफाई कर लिया। क्लियर हुआ सर? बोलो।
हाँ सर, यस नो कुछ भी बोल सकते हो।
Yes sir.
Yes sir.
Thank you sir. Similarly थोड़ा सा धीरे धीरे डीप डाइव करेंगे, मतलब बेसिक से, बेसिक के अंदर ना, मतलब वैसे वैसे कभी कभी बोलते हैं ना कि मतलब क्या कुछ निकल के आ जाए, ध्यान से सुनते रहो, एक एक करके आगे बढ़ रहे हैं। A municipal corporation got government grant of rupees 500 lakh. कितना ग्रांट मिला सर? 500 लाख का for adult education. It spent 250 lakh for purchasing literacy kits and paid 200 lakhs to the tutors. मतलब वो जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में जो लोग टीचर के हिसाब से काम करेगा उनको पेमेंट करने के लिए 200 लाख का खर्चा हुआ। एंड उनके पास कितना पड़ा हुआ है बैलेंस? 50 लाख, बिकॉज 250 उधर चला गया, 200 इधर चला गया। ग्रांट मिला था 500 लाख का, ठीक है, तो 50 लाख अभी पड़ा हुआ है। These are also transactions and events. तो जो 50 लाख पड़ा हुआ है ये क्या है? This 50 lakh is what? Event और ट्रांजैक्शन? टेल मी सर, ये जो 50 लाख पड़ा हुआ है ये इवेंट है या ट्रांजैक्शन है?
Even.
Thank you sir, Event है सर, ठीक है।
Even.
कभी कभी ना हम लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, तो डोंट बी कंफ्यूज्ड, ओके। तो ये 50 लाख आपके लिए इवेंट है, लेकिन गवर्नमेंट ने जो आपको 500 लाख का पेमेंट किया था ट्रांजैक्शन है। आपने जब 250 लाख स्पेंड किया था ट्रांजैक्शन है। आपने जो 200 लाख स्पेंड किया था ट्रांजैक्शन है, बट बाद में आपके पास जो 50 लाख पड़ा हुआ है वो आपके लिए इवेंट है। Similarly central government raised money through taxes. Central government क्या करता है? टैक्स के थ्रू से पैसा रेज करता है। अरे सर मैं आपको कितना बार आप लोगों को मैं शो करता हूँ गवर्नमेंट मनी पाइपलाइन, गवर्नमेंट, ये देखो sir government money pipeline. Government का काम ही है पैसा रेज करना। क्या करेगा? टैक्स उसका सबसे बड़ा सोर्स है, गवर्नमेंट मनी पाइपलाइन, ठीक है। ये गवर्नमेंट का काम है पैसा जुगाड़ करना। तो गवर्नमेंट कहाँ से पैसा जुगाड़ करता है सर? क्या सोर्स है सरकार का पैसा जुगाड़ करने का? You have to understand.
Tax.
देखो sir, tax, tax is the one of the main source, ये सीरियसली सर। और इंडिया का मैं आपको बता दूं, करंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो टोटल ग्रॉस रिसीप्ट किया 33.5 ट्रिलियन अगर इसका रिसिप्ट है एक साल में, ठीक है, इसमें से टैक्स से मिलता है 5.5 ट्रिलियन का। ध्यान से देखना इकोनॉमिक एक्टिविटी गवर्नमेंट का, ठीक है। Thirty point five, thirty three point five trillion में से 5.5 ट्रिलियन आता है इनकम टैक्स से। इनकम टैक्स मतलब पब्लिक जो इनकम करते हैं उसके जो टैक्स सरकार को पे करता है, ठीक है, जिसको डायरेक्ट टैक्स भी बोलते हैं। जो लोग टैक्स का पढ़ाई करते हैं नॉर्मली इंटर लेवल में उनको समझ में आ रहा है, इसको बोलते हैं डायरेक्ट टैक्स। सर क्या बोलते हैं इसको? डायरेक्ट टैक्सेस, ठीक है, या फिर कॉलेज में भी डायरेक्ट टैक्सेस पढ़ाया जाता है, डोंट वरी। तो tax on income 5.5 trillion. Goods and service tax मतलब जिसको हम लोग इनडायरेक्ट टैक्स भी बोलते हैं, ये भी इनडायरेक्ट है, this is also indirect tax, ठीक है। अच्छा, corporate tax is also part of direct tax, ठीक है, तो ये मतलब कंपनी पे करता है, ठीक है, this is also type of income tax. तो goods and service, central excise, ये सब इनडायरेक्ट का पार्ट है। तो सरकार हमसे कहीं ना कहीं टैक्स लेते रहते हैं। तो जैसे आप देख सकते हो 5.5 ट्रिलियन इनकम टैक्स है, कॉर्पोरेट टैक्स लेता है 6.1 ट्रिलियन। रिसेंट डेटा है सर, एकदम रिसेंट डेटा है। जीएसटी से 6.1 ट्रिलियन। सरकार लोन भी लेता है मार्केट से, हमारा मतलब जो भी रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए गवर्नमेंट आल्सो टेक लोन, जिसमें आप देख सकते हो 4.7 ट्रिलियन का लोन लिया सरकार ने। सिक्योरिटी अगेंस्ट स्मॉल सेविंग्स, कुछ स्मॉल सेविंग्स के बदले कुछ सिक्योरिटी भी है उनका 2.4 ट्रिलियन का। डिविडेंड एंड प्रॉफिट भी सरकार ने कुछ कमाया 2 ट्रिलियन का। आधा नॉन टैक्स रेवेन्यू, टैक्स बिना और भी कुछ रेवेन्यूज करीब करीब 1.3 ट्रिलियन का सरकार ने कमाया। तो सरकार हम पैसा कहीं ना कहीं से जुगाड़ करते हैं। आपको बता दें कि ये जो जीएसटी का एरिया फिर भी डेवलप हो रहा है, इनकम टैक्स का हालत बहुत खराब है। मतलब out of total government India का 135 करोड़ पॉपुलेशन में 135 करोड़ पॉपुलेशन में हार्डली 4% लोग इनकम टैक्स पे करता है, सीरियसली 4%। तो हम लोग पब्लिक अपना काम ना प्रॉपरली करते नहीं है, सरकार पे दोष देने के टाइम पे हम लोग हमेशा रेडी रहते हैं। कोई बात नहीं सर, जस्ट फैक्ट बताया आपको, ठीक है। तो सरकार टैक्स टैक्स लेके क्या करता है सर? कंट्री का डेवलपमेंट, रास्ता बनाना, रोड बनाना, हॉस्पिटल्स बनाना, स्कूल बनाना, ठीक है, युद्ध लड़ना। हाँ सर, युद्ध भी तो लड़ता है, चाइना हमेशा तंग करके रहता है हम लोगों के साथ, तो चाइना के साथ लड़ना जो भी हो, ठीक है, ये गवर्नमेंट का एक्चुअली खर्चा का जगह है। आई होप आप लोगों को समझ में पूरा आ रहा है। तो ये सब इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस के अंदर आ जाएगा sir. Wherever receipt of government are more than expenses, अगर सरकार का रिसिप्ट एक्सपेंसेस ज्यादा हो, ठीक है, it has a surplus, but if expense are more than receipt it runs in deficit. क्या रेजिंग मनी थ्रू। अच्छा, इंडियन गवर्नमेंट का इकोनॉमी क्या लगता है सर, डेफिसिट इकोनॉमी है या सरप्लस इकोनॉमी है? What do you think?
Deficit.
पता नहीं सर इंडिया कब सरप्लस इकोनॉमी बनेगा, क्योंकि इसके लिए वो आजकल जो गवर्नमेंट का एक बहुत फेमस प्रोजेक्ट है आत्मनिर्भर भारत या सेल्फ रिलायंट इंडिया, ये जब तक प्रॉपरली एप्लीकेबल नहीं होगा, जब तक हर एक स्टेट इस मैटर को समझेगा नहीं, जब तक एजुकेशन पैटर्न में बदलाव नहीं आएगा, तब तक इंडियन इकोनॉमी सरप्लस इकोनॉमी में नहीं बदल सकता। मैं आपको बता रहा हूँ सर, मैं आप लोगों के साथ एक डेटा शेयर करूंगा, रिसेंट डेटा है, रिसेंट एक रिसर्च हुआ है, वो रिसर्च के डेटा से ये पता चल रहा है कि इंडिया का जो करंट सिचुएशन है उस पर इंडिया अभी ऐसा लग रहा है कि चाइना का कॉलोनी बन चुका है। कुछ समझ में आ रहा है सर? हम लोग देश के अंदर झमेला करते हैं, इसका कॉलोनी उसका कॉलोनी। इंडिया में जिस तरह का चाइना का प्रोडक्ट चलता है घर घर में, घर घर में, ठीक है, उसमें ये पूरा का पूरा चाइना का कॉलोनी बन चुका है, हमारा अपना कुछ नहीं है।
एक डेटा निकला है कि इंडिया कितना कितना अमाउंट का प्रोडक्ट चाइना को इंपोर्ट करता है और कितना अमाउंट का प्रोडक्ट चाइना से चाइना को एक्सपोर्ट करता है और कितना वहाँ से लेके आते हैं। बहुत आसमान ज़मीन का फ़र्क है सर, आसमान ज़मीन का फ़र्क। हम लोग कुछ एग्रीकल्चरल कुछ चीज़ें, कुछ रॉ मटेरियल्स उनको सप्लाई करते हैं और उनसे टेक्नोलॉजिकल हर एक चीज़ उनसे लेते हैं, because सस्ता पड़ता है भाई। जर्मन से लेने जाएंगे तो फिर ख़त्म हो जाएगा। करेंटली जो इंडिया का पॉपुलेशन स्ट्रक्चर है और उसके हिसाब से जितना इंडिया का अर्निंग का एरिया है और जो इंडिया का इनोवेशन है उसमें तो क्या दाद देने वाला बात है सर। हम लोग तो इनोवेशन पे नंबर वन है। <laughs> आप समझ रहे हो ना, नेगेटिव वे में बात कर रहे हैं। तो इंडियन इकोनॉमी ऑब्वियसली डेफिसिट है या सरप्लस है, इसका पता भी अकाउंट से ही पता चलता है। ओके, तो ये भी अकाउंट से ही हम, हम लोगों को बताते हैं। So everybody wants to keep records of all transaction and events and add to adequate information about the economic activity as an aid to decision making. तो अगर आपको कुछ भी डिसीजन मेकिंग करना है ना सर, बात को एकदम हल्का से मत लियो सर, एकदम हल्का से मत लियो, क्योंकि हम लोग ना मैक्सिमम केस में ना ये डेटा मेंटेन करना एकदम भूल जाते हैं और अकाउंट्स को कभी-कभी ना हम लोग बहुत हल्का ले लेते हैं। अरे होगा, अकाउंट्स है तो क्या है, ऐसा क्या हो जाएगा। अरे सर अकाउंट्स जो समझते हैं ना वही एक्चुअली करोड़ों का इन्वेस्टमेंट भी कर सकता है, वो मार्केट में भी इन्वेस्ट करके कमा सकते हैं। जैसे कि नज़ारा टेक्नोलॉजीज आप देखो ना, अकाउंट्स को समझना जरूरी था। आज आप सोचो कि जो नज़ारा टेक्नोलॉजीज में इन्वेस्ट किया था, जस्ट इमेजिन आप कि एक दिन में वो डबल कमाया, मतलब एक शेयर में डबल, मतलब आप समझ सकते हो double, not a joke sir, कोई 10-20% का बात नहीं कर रहा है, एक दिन में डबल कमाया। लेकिन सर उसका बैलेंस शीट तो नेगेटिव था, लेकिन सर उसका वैल्यूएशन था, वो वैल्यूएशन भी आपको समझना होता है और वो वैल्यूएशन भी आप कहाँ से समझोगे, अकाउंट से ही समझोगे। साथ में थोड़ा ग्लोबल नॉलेज भी चाहिए, इकोनॉमिकल कॉन्सेप्ट एंड चारों तरफ क्या हो रहा है उसके बारे में भी आपको आइडिया होना जरूरी है, ठीक है, कि किस चीज़ का क्या फ्यूचर हो सकता है। कल मैनेजमेंट का एक क्लास था, उसमें मैं जो उनका मैनेजमेंट क्लास, क्लास होता है उनको भी मैं पढ़ा रहा था कि, अ, ग्लोबली वर्ल्ड का वर्ल्ड मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी, ठीक है, वर्ल्ड मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी, मैं आप लोगों को एक दिखाता हूँ, रुको। World's most valuable company valuation कैसे पता चलता है? ऑब्वियसली कंपनी का अकाउंट चेक करके पता चलता है। ये फोर्ब्स का एक डेटा है, मैं क्लास ऑनलाइन में दिया है सर, तो 2020 का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड्स, ओके, आप देख सकते हो यहाँ पर स्क्रीन में, ये भी अकाउंट से ही क्रिएट होता है सर, ठीक है। वर्ल्ड्स मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड, इसमें आप देख सकते हो एप्पल, गूगल, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट, देख पा रहे हो सर? ये नॉर्मली मैं मैनेजमेंट क्लास में ब-, बोलता हूँ ये सब चीज़ों के बारे में, बट एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखो सर, पूरा का पूरा ना बता के रखा है कि किस तरह से बना गया है इसको, ठीक है, इसका पूरा मेथोडोलॉजी बताया गया है। देखो sir, looking for the Universe of 200 global brands with a notable presence in the US. Our first step is to valuing the brands was to determine revenue earning before interest and taxes. Revenue earning before interest and taxes मतलब टैक्स देने से पहले कितना रेवेन्यू कमाते हैं, इसको बोलते हैं average earning before interest and tax, EBIT, ठीक है। मतलब पूरा अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट से जो फाइनेंशियल डेटा निकल के आता है, ठीक है, ये सब कॉन्सेप्ट से ही बनाया जाता है, वैल्यूएबल वैल्यूएशन ऐसे ही बनाया जाता है। यहाँ पर कुछ वैल्यूएशंस का डेटा है कंपनी का, जैसे आप देख सकते हो 2020 में कौन सा कौन सा कंपनी वैल्यूएशंस में टॉप पोजीशंस पे आया है। बिगेस्ट वैल्यू गेन किया है नेटफ्लिक्स, चैनल, अमेजन, माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। और लूजर्स में भी है sir Facebook, Wells Fargo, Mercedes Benz, Ford, General Electric. मतलब इनका वैल्यूएशन 2020 में नेगेटिव में गया है। लास्ट वीक, लास्ट ईयर ये लोग और हाई में था, ठीक है। पूरा एक डिटेल्स डेटा देखो आप, डिटेल्स डेटा में सबसे वर्ल्ड का सबसे वैल्यूएबल ब्रांड है सर एप्पल। क्या सर आप लोगों को दिखाई दे रहा है? वर्ल्ड्स मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड है एप्पल, ब्रांड वैल्यू है इसका 241.2 बिलियन डॉलर। कैसे पता चला? ऑब्वियसली अकाउंटिंग डेटा। समझ में कुछ आ रहा है सर? हाँ, इसका एक साल में, एक साल में इसका वैल्यू चेंज हुआ है 17% का, पॉजिटिव वैल्यू टेक्नोलॉजिकल इंडस्ट्री में है सर, डोंट वरी।
Yes sir. Yes sir.
गूगल इतना सारा, एप्पल सिर्फ आईफोन बना के ही टॉप क्लास वैल्यू बना दिया। गूगल का प्रोडक्ट बहुत सारा है, फिर भी सेकंड रैंक में आता है 207.5 बिलियन सर, ठीक है सर। कुछ फाइनेंशियल कंपनीज भी है, मैं आपको शो करता हूँ, वेट, टॉप फिफ्टीज में आता है, जैसे कि डेलॉयट। अभी हम लोग डेलॉयट के बारे में बात कर रहे थे, जेपी मॉर्गन के बारे में बात कर रहे थे, है ना सर। ये फाइनेंशियल सर्विस या बिजनेस सर्विस प्रोवाइड करते हैं, टैक्स, अकाउंट्स, फाइनेंस, ये भी वर्ल्ड के टॉप 50 कंपनीज में से एक है जिसका वैल्यूएशन है, ठीक है, 13.7 बिलियन, 13.5 बिलियन, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ टेक्नोलॉजी है, फाइनेंस भी है ऑब्वियसली। तो आप लोग समझ पा रहे हो ना, मास्टर कार्ड वो भी फाइनेंस में आता है, वो भी है जो क्रेडिट कार्ड वगैरह सब इशू करते हैं, टेक्नोलॉजी भी है इनके पास। ओके सर, समझ में आ रहा है। तो इसके पीछे भी वही अल्टीमेटली अकाउंट्स का खेल। तो अल्टीमेटली इतना सारा बात करने के बाद आपको क्या लगता है, the growth of accounting discipline is closely associated with the development of the business world. Thus to understand accounting as a field of study for universal application, it is best identified with the recording of business transactions and communication of financial information about business enterprise to facilitate decision making. The aim of accounting is to meet the information needs of the rational and sound decision makers and thus called language of business. इतना सारा बात करने के बाद हमें ये समझ में आ रहा है कि अकाउंट्स तो बिजनेस का लैंग्वेज होता है सर, ठीक है, ओके सर। अच्छा देखो सर, अकाउंट्स का मीनिंग के बारे में क्या बताया गया है।
अकाउंट्स के मीनिंग के बारे में क्या बताया गया था। Committee of terminology setup by the American Institute of Certified Public Accountants. Actually ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा अकाउंटिंग बॉडी है, सीपीए बोला जाता है सर। जैसे हमारे इंडिया में चार्टर्ड अकाउंटेंट है ना सर, सीए, ठीक है, ये वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट है सर। सीए वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट है और सीपीए वर्ल्ड का फर्स्ट है अकाउंटिंग बॉडी में, मतलब नंबर ऑफ मेंबर के हिसाब से भी, काम का जो वर्ल्ड वाइड जितना वॉल्यूम ऑफ वर्क करते हैं इंटरनेशनल लेवल में सभी के ऊपर। तो 1961 में सीपीए ने अकाउंट्स के बारे में क्या बताया, ये बहुत फेमस डेफिनेशंस के हिसाब से वर्ल्ड एक्सेप्शन मतलब एक्सेप्टेंस है इसका। Accounting is the art of recording, classifying and summarizing in significant manner and in terms of money, transaction and events which are in part at least of a financial character and interpreting the result thereof. Okay, तो ये सीपीए ने, सर्टिफाइड पब्लिक अकाउंटेंट ऑफ अमेरिका ने 1961 में ये, ये कॉन्सेप्ट के बारे में फर्स्ट टाइम बात किया। तो एज पर द डेफिनेशंस, मैं तो आप लोगों को तब से वही बता रहा हूँ कि कैसे कंपनी, अ, कैसे Accounting system में जर्नल होता है, लेजर होता है, वही वाला बात यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल्स में बोला है, ठीक है। जैसे अगर मैं थोड़ा सा इसके पीछे का स्टोरी आपको सुनाऊं, ध्यान से सुनना सर, स्टोरी है, आपको तो कुछ मेहनत नहीं करना पड़ेगा, स्टोरी मैं आपको सुना रहा हूँ। As per this definition, accounting is simply an art of record keeping. The process of accounting starts by first identifying the events and transactions are of financial character and then be recorded in the books of accounts. This recording is done in journal or subsidiary books, also known as primary books. तो फिर जर्नल को क्या बोल दिया सर? सब्सिडियरी बुक्स, और सब्सिडियरी बुक्स का और दूसरा नाम क्या है? प्राइमरी बुक्स। याद रखना सर, यही सब तो छोटा-छोटा सवाल बन जाता है। Every good record keeping system includes suitable classification of transaction and events as well as their summarization of ready reference. After the transactions and events are recorded, they are transferred to secondary books. तो फिर सेकेंडरी बुक्स किसको बोलते हैं सर? लेजर को बोलते हैं। भूलना मत, ये सब छोटा-छोटा बात बट बहुत बड़ा इंपैक्ट डालता है। तो प्राइमरी बुक्स हो जाते हैं जर्नल्स, सेकेंडरी बुक्स हो जाता है ledger. In ledger, transaction and events are classified in terms of income, expense, assets, liabilities. Classify किया जा रहा है लेजर पे according to their characteristic and summarized in profit and loss account and balance sheet. तो फिर समरी, समरी कब हुआ अकाउंट्स का? जब हम लोग कंपनी का पीएल एंड बैलेंस शीट बनाया तब वो समरी में कन्वर्ट हो गया। स्टार्टिंग में हम लोगों ने Infosys and Jaguar Land Rover का देख रहे थे, तो फिर मुझे फिर से दिखाने का भी जरूरत नहीं है। I think आप लोग कनेक्ट कर सकते हो। Essentially, the transaction and events are to be measured in terms of money. Measurement in terms of money means measuring the ruling currency of a country. For example, rupee in India, dollar in USA, and the like. Transaction and events must have at least in part financial characteristic. The inauguration of new branch of bank is an event without having financial character, while the business disposed of by the branch is event having financial character. Accounting also interpret the records, classified and summarize transaction and events. So I think ये अकाउंट्स का ये रिकॉर्ड करना काम जर्नल का है, क्लासीफाई करने का काम लेजर का है, एंड समराइज करने का काम पीएल बैलेंस शीट का है। ये तो कॉन्सेप्ट क्लियर है ना सर? हाँ सर बोलो कि अकाउंट्स में ये जो रिकॉर्ड कर रिकॉर्ड करना, क्लासीफाई करना एंड समराइज करना, ये तीनों कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है ना।
Yes sir. Yes sir.
ये रिकॉर्ड कहाँ होता है? जर्नल में होता है। क्लासीफाई कहाँ होता है? लेजर में होता है। एंड समराइज कहाँ होता है? पीएल बैलेंस शीट में होता है। तो जब जब आप कंपनी का डिटेल्स फाइनेंशियल अकाउंट बिल्ड करो, आपके दिमाग में एकदम छप जाना चाहिए कि अच्छा अभी तो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, ठीक है। जो लोग मार्केट में टैली का काम करते हैं सर, सर वो क्या करते हैं? अकाउंटिंग करते हैं। जो सिर्फ टैली के टैली के थ्रू से किसी भी कंपनी में बैठ के डेटा एंट्री कर रहा है, वो क्या करता है? अकाउंटिंग करता है। हाँ सर, ऐसे मार्केट में कुछ कंपनीज है ऐसे बोलते हैं बिकम ए अकाउंटेंट ऐसे करके। मैं आपको एक बताता हूँ कोलकाता में कैसे ऑर्गेनाइजेशन चलता है, एक कोचिंग इंस्टीट्यूट ऑब्वियसली, नाम है सर आईसीए बोल के, ठीक है, आईसीए, हाँ, इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर अकाउंटेंट्स नाम दिया है ऐसा, इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर अकाउंटेंट्स बोल के, ठीक है, या आईसीए जॉब गारंटी, ठीक है। ए, तो ये कंपनी सर अकाउंट्स क्या करता है सर? ये यहाँ से जो भी निकलते हैं आपको क्या लगता है?
Data data
हाँ सर, ये अकाउंटेंट बन जाएगा?
data entry सीखा
डेटा एंट्री सीखता है सर, ठीक है सर। ये एक प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट है जो डेटा एंट्री वगैरह सिखाते हैं सर। अच्छा बुरा मुझे नहीं पता, बट हाँ कोई कोई करके ऑब्वियसली मार्केट में पाँच छः हज़ार सात हज़ार का नौकरी मिलता है सर, ऐसा नहीं बोलूँगा नहीं मिलता, मिलता है, ठीक है। तो फिर ये तो सर ऐसे आप लोग के लिए ज़रूरी नहीं है, अरे आप लोग इंस्टीट्यूट से जो सीखोगे ना वो मोर देन एनफ, आप लोगों को ये सब कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। <laughs> इंस्टीट्यूट आप लोगों को बहुत कुछ सिखाएगा और आप लोग जो पढ़ाई करते हो आप लोग अकाउंटेंट बनोगे, आप लोग क्यों डेटा एंट्री ऑपरेटर बनोगे? तो आप लोग से मतलब यहाँ से जो लोग करते हैं ना वो सिर्फ बुक कीपिंग सीखते हैं सर। यही इसका फर्क दिखाने के लिए मैंने थोड़ा इसके बारे में बोला सर। ऐसे बड़ा फेमस बहुत सारा जगह में ब्रांच बनाया है, बिजनेस स्किल्स इसका बहुत बहुत टॉप क्लास बिजनेस स्किल बनाया इन्होंने, लेकिन कॉन्सेप्ट ये बोलते हैं अकाउंटेंट, बट सर इसको अकाउंट नहीं बोलते सर। अकाउंटेंट में और बुक कीपिंग में फर्क होता है, ठीक है सर। ये अकाउंटेंट और बुक कीपिंग में फर्क होता है। अकाउंटेंट मतलब जो सारा का सारा कर पाए, रिकॉर्ड भी कर पाए, क्लासीफाई भी कर पाए, समराइज भी कर पाए। और बुक कीपिंग जो करते हैं वो कुछ नहीं करता, सिर्फ रिकॉर्ड करता है, मतलब उसको ना सिर्फ जर्नल का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। वो भी मैंने देखा है सर, जर्नल का नॉलेज भी वो लोग भूल जाते हैं, करते करते आदत हो जाता है कि सेल का आएगा तो कहाँ डालेगा, परचेस का आएगा तो कहाँ डालेगा, बस एक करते करते आदत हो जाता है। बिकॉज मैक्सिमम कंपनीज का तो सेल और परचेस का ही काम होता है, और बाकी डिटेल्स जो कंपनी का अकाउंटेंट होता है ना वो आके थोड़ा सा खुद से कर लेता है। बाकी डेटा को एंट्री करना, जो ओरिजिनल वाउचर होते हैं, बिल होते हैं, उनसे एंट्री करना होता है। इसी का काम करने का जो भी मिल सकता है। तो आप समझ सकते हो ना कि क्यों टैली सीखने के बाद सिर्फ उतने का। लेकिन सर क्या टैली नहीं सीखना चाहिए? नहीं नहीं सर, टैली तो सीखना चाहिए क्योंकि वो एक सॉफ्टवेयर है। एसएपी एक आज के डेट में बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर बन चुका है, ठीक है। इसके लिए CMA इंस्टीट्यूट भी एसएपी का ट्रेनिंग चालू किया है, बट वहां पर भी डेटा एंट्री होगा, बट एसएपी में क्या है ना, थोड़ा सॉफ्टवेयर थोड़ा ना उसका बड़ा है, ठीक है। एसएपी सॉफ्टवेयर जो है ना वो थोड़ा और डिटेल्स है। अगर आपका फाइनेंशियल नॉलेज, अकाउंट का नॉलेज अगर डिटेल्स नहीं रहेगा तो आपको एसएपी में दिक्कत होगा सर, because वहां पर ना अगर जर्नल आप गलत करोगे ना तो एंट्री आगे जाएगा नहीं, और वहां पर रेक्टिफाई करने का सिस्टम है कि आपको रिवर्स एंट्री करना पड़ेगा। आप समझ रहे हो ना, मतलब वो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर वाला एक चैप्टर आएगा, मैम करवाएंगे आप लोगों को, तो उस चैप्टर में आप लोग देखना है कि अगर आपने जर्नल गलत कर दिया, मतलब अगर, अगर आपने एंट्री गलत कर दिया, टैली वगैरह में क्या होता है ना, आप उसको डिलीट कर दो और न्यू एंट्री डाल दो, लेकिन एसएपी वगैरह में सॉफ्टवेयर थोड़ा और बेहतर है ताकि कोई डुप्लीकेसी ना कर सके, ठीक है। तो रिवर्स एंट्री करना होगा तब जाके आपका एंट्री आगे मूव करेगा। कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट में एसएपी सॉफ्टवेयर को बनाया गया है सर, ठीक है सर। I think आप लोगों को समझ में आ रहा है मैं क्या कहने का कोशिश कर रहा हूँ। तो ओके सर, तो ये था। अच्छा, तो AICPA के बारे में मैंने बोला, ठीक है। इंडियन सीए अगर अकाउंट्स में टॉप क्लास चाहिए, CA CMA is enough sir, और कुछ नहीं करना है आपको। बाद में अगर आप यूएस में जाके कुछ, कुछ बसना चाहते हो तो सीपीए करो, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऐसे Indian chartered accountant is also world second largest body, ठीक है, और बहुत नाम है सर इंडियन सीए का दुनिया भर में। Okay, procedural aspects of accounting. On the basis of the above definition, procedural accounting can be basically divided into two parts, generating financial information and using the financial information. तो ultimately generating financial information क्या है इसके बारे में मुझे और कहने का जरूरत नहीं है, because I already discussed recording, classifying, summarizing, analyzing, interpreting, communicating. I have already discussed. Using the financial information किसको जरूरी होता है ये भी मैंने बता दिया, ठीक है सर। स्टोरी शुरू में जो बोल रहा था ना उसी पे मैंने आधा से ज़्यादा काम कंप्लीट करके रखा। फिर जहाँ पर जहाँ मुझे लग रहा है कि इसके बारे में आपको थोड़ा बताना चाहिए मैं बता रहा हूँ। Evolution of accounting as a social science, please थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अनदर स्टोरी कि ये अकाउंट्स को सोशल साइंस बोला जाता है। शायद आपने कभी नहीं सुना होगा कि सर अकाउंट्स को सोशल साइंस भी बोलते हैं। हाँ सर, अकाउंट्स को सोशल साइंस भी बोलते हैं। थोड़ा वेट करना सर, कुछ कहानी पता चलेगा यहाँ पर। कहानी में क्या है, थोड़ा ट्विस्ट है। ट्विस्ट क्या, चलो आते हैं ना। अरे सर आप लोग हो, सुन रहे हो या फिर सब खो गए हो? बोलो सर, खो गए कि एकदम जिंदा हो?
सर है सर है।
ओके सर, कहानी चल रहा है, मैं सोच रहा हूँ कि सो, सुनते सुनते सो गए होंगे। <laughs> In its oldest form accounting aided the stewards. Stewards मतलब जिस तरीके से किसी भी कॉन्सेप्ट को रखा जाता है ना उसको स्टीवर्ड्स कहते हैं। मतलब सपोज अकाउंट को इस तरह से मेंटेन करना चाहिए, तो जिस तरह से उसको मेंटेन करना चाहिए, हर चीज़ का अपना अपना तरीका होता है। तो अकाउंट्स मेंटेन करने का, हिसाब को मेंटेन करने का तरीका को स्टीवर्ड्स बोलते हैं। The accounting aided the stewards to discharge their stewardship functions. The wealthy men employed stewards to manage their property. ठीक है, मतलब जो एक्चुअली इसको मैनेज कर रहा है प्रॉपर्टी को। तो एक टाइम पे अकाउंट्स का यूज क्या होता था, जो सोसाइटी का वेल्दिएस्ट पर्सन होता था वो किसी को रखता था अपने का पास जो उसका प्रॉपर्टी का हिसाब किताब रखता था। The stewards in turn rendered an account periodically of their stewardship. The stewardship accounting was not root of financial accounting system. The presently followed system of double entry bookkeeping, आजकल डबल एंट्री चलता है, मैं आपको बताता हूँ double entry and single entry में क्या फर्क होता है, has been developed only in the fifteenth century. ठीक है, ये नॉर्मली कहा जाता है फादर ऑफ अकाउंटिंग किसको कहा जाता है सर? नाम सुने होंगे मेरे मुंह से शायद, या फिर आप लोगों को भी पता होगा पहले से। फादर ऑफ अकाउंटिंग किसको कहा जाता है? जैसे father of economics Adam Smith को कहा जाता है, वैसे ही फादर ऑफ अकाउंटिंग किसको कहा जाता है? कौन बोलेगा? बोलो सर। नहीं बोलेगा?
Luca Pacioli.
Thank you sir. Father of accounting Luca Pacioli, ये एक फेमस इटालियन बिजनेसमैन है सर, इटालियन बिजनेसमैन। ठीक है, ये डबल एंट्री सिस्टम को एक्चुअली मार्केट में लाया था। अकाउंट्स का पैटर्न तो पहले भी होता था, ठीक है। Italian businessman Luca Pacioli first time मतलब इसके, इसके, इसको प्रमोट किया था बेसिकली। इटली में इसका बहुत यूज था उस टाइम पे। बिफोर that accounts maintain होता था, बट डबल एंट्री सिस्टम नहीं होता था। सिर्फ से फॉर एग्जांपल अगर आपने एक लैपटॉप परचेस किया, ठीक है, तो आप ऐसे एंट्री करते थे, laptop purchase rupees fifty thousand. Sir अगर इन कैश होगा तो क्या एंट्री करेंगे और इन क्रेडिट होगा तो क्या एंट्री करेंगे? कौन बताएगा sir? Laptop purchase rupees fifty thousand in cash और क्रेडिट, ये ट्रांजैक्शंस को मुझे जर्नल एंट्री करके बताओ। बोलो sir. Laptop purchase rupees fifty thousand cash में भी और क्रेडिट में भी, क्या एंट्री हो जाएगा? बोलो सर फटाफट।
মানে অর হবে তো নাকি দুটো মানে কি
हाँ, और, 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 और कैश और क्रेडिट मतलब और।
laptop account debit to cash.
Laptop account debit.
लैपटॉप अकाउंट को डेबिट करना होता है बिकॉज लैपटॉप बिजनेस के लिए एसेट है। मैं सिखाऊंगा जर्नल जिनका नहीं हुआ है, मैं जर्नल को फिर से रिवाइज कराऊंगा, तो एक बार फिर से कर लेना, जिनका रिवाइज नहीं हुआ है वो फिर से कर लेना। Laptop account debit fifty thousand to cash fifty thousand credit. ध्यान से सुनना बात को। अच्छा, और क्या हो सकता है अगर क्रेडिट में खरीदा तो? अगर आपने उधार में मार्केट से लिया तो क्या एंट्री करोगे?
Laptop account debit to credit.
To creditor.
Laptop account debit to creditor, to creditor. Amount fifty thousand ही होगा।
Yes.
Thank you sir. Sir देखो, मैं आपको जर्नल नहीं सिखा रहा हूँ अभी, मैं बस आपको डबल एंट्री के बारे में थोड़ा सा बता रहा हूँ। ये जो सिस्टम है इसमें अकाउंट्स का साइंस देखो आप, कि लैपटॉप के लिए हमने पचास, लैपटॉप सबसे पहले मेरे लिए एसेट है, ठीक है। तो बिजनेस में एसेट आने से उसको डेबिट किया जाता है as per golden rule as well as as per modern rule. There are two types of journal rule है एक्चुअली। एक को गोल्डन रूल कहा जाता है जो पुराने जमाने में यूज होता था, traditional method is also, and, uh, दूसरे को कहा जाता है अकाउंटिंग इक्वेशन या मॉडर्न रूल। दोनों रूल ही आपको एसेट आने को, बिजनेस में अगर एसेट आ रहा है, लैपटॉप आपके बिजनेस में आ रहा है, दैट्स वाई आप उसको डेबिट करोगे because asset comes in is debited, ठीक है। What comes in debit in, uh, मतलब रियल अकाउंट में एज पर गोल्डन रूल, ठीक है सर। जर्नल के डिटेल्स में जर्नल में बात करेंगे, लेकिन सर बदले में आपके हाथ से कैश तो चला गया ना, तो आपका जो कैश फ्लो मेंटेन हो रहा था, आपका जो कैश फ्लो मेंटेन होता है, जैसे कि हम लोग स्टार्टिंग में देख रहे थे कंपनी का कैश फ्लो वगैरह मेंटेन हो रहा है, ये बैलेंस शीट है। सिमिलरली यहाँ पर हम लोग देख रहे थे ना सर, इन्फोसिस अपना कैश फ्लो भी मेंटेन कर रहा है, है ना सर। इन्फोसिस अपना कैश, कैश का भी फ्लो मेंटेन कर रहा है, कंपनी के पास कितना कैश आ रहा है, कितना कैश जा रहा है, everything it's all necessary sir, ठीक है। तो इसीलिए यू हैव टू अंडरस्टैंड कि जब कंपनी ये कैश का एंट्री कर रहा है ना, तो बाद में जब कंपनी इसका समरी करेगा तो वो देखेगा कि कंपनी के पास से कितना कैश निकला है, है ना सर, कितना कैश कंपनी का आउटफ्लो हुआ है, इसका डेटा मिल जाएगा ना कैश का डिटेल्स चेक करने से ही। इसके लिए कैश का लेजर बनेगा, जब आप उसको क्लासीफाई करोगे तो उसके लिए कैश का लेजर भी बनेगा। एक कैश अकाउंट बनाओगे या फिर कैश का जो कैश बुक होता है, कैश बुक मेंटेन करने से और कैश अकाउंट बनाने का जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सारा का सारा जर्नल लेजर लेजर में क्या पोस्ट हो जाएगा, बाई लैपटॉप। हाँ सर।
तो फिर जब आप कैश चेक करते हो as per double entry system, आप देख लोगे कि भाई लैपटॉप के लिए मेरा कैश बीस पचास हजार निकला है। जब डे बाय डे बिजनेस बढ़ता जाता है या डे बाय डे खर्चा बढ़ता जाता है, कई बार ऐसे भूल जाते हैं कि भाई खर्चा कहाँ किए है, किसके लिए खर्चा हो गया, कैश पचास हजार कम क्यों दिख रहा है, या फिर अगर ज्यादा भी बाई चांस शो हो रहा है तो क्यों हो रहा है। तो अगर आप प्रॉपर अकाउंट्स मेंटेन करोगे, किसके लिए क्या हो रहा है, जैसे हम लोग बोलते हैं ना सर, वो न्यूटन का थर्ड लॉ, बेसिकली ये जो जर्नल एंट्री है ना, ये जर्नल एंट्री एक्चुअली न्यूटन का थर्ड लॉ है। हाँ सर, आइजैक न्यूटन का थर्ड लॉ क्या बोलते हैं सर, आप ही लोग बताओ मुझे। Isaac,
Every action reaction.
Every action has an equal and opposite reaction.
देखो सर, लैपटॉप खरीदा उसके बदले पचास हजार गया, क्या इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन नहीं हुआ? हाँ सर,
হ্যাঁ দাদা।
है ना। मैंने, मेरे पास पचास हजार का लैपटॉप आया, I am very happy with my laptop, but आपको ये भी देखना होगा कि भी दुख, दुख का भी बात है कि इतना दिन से आपके पास जो पचास हजार का कैश पड़ा हुआ था, वो कैश तो अभी आपके पास और नहीं है। पैसा पास में रहने से वो भी खुशी का बात होता है, ये सुनो, सच बताना, पास में पैसा रहने से खुशी मिलता है कि नहीं मिलता? जिस दिन पॉकेट खाली रहता है कैसा लगता है, ये भगवान पॉकेट मनी खत्म हो गया, या फिर अर्निंग इस महीने में कुछ नहीं हुआ। सही कि गलत सर? अरे यस नो कुछ तो बताओ। exactly Sir, तो एग्जैक्टली सर, तो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, कुछ खोने के लिए कुछ पाना पड़ता है।
Yes sir.
Exactly as per Newton third law. तो journal entry Newton third law के बेसिस में चलता है और इसको बड़ा साइंटिफिकली यूज किया गया है, बड़ा साइंटिफिकली। तो इसके लिए आपको क्या हो जाएगा ना, आपको हर चीज का हिसाब पता चलेगा। तो सर क्या नॉर्मल लोग ये फॉलो नहीं करता? नहीं सर, नॉर्मल लोग कहाँ हम लोग ऐसा फॉलो करते हैं, हम लोग ऐसा फॉलो करते ही नहीं है। नॉर्मली लोग जब सिंगल एंट्री करते हैं, आजकल आप लोग कोई भी आज आप आज, आज के डेट में अपने घर के बगल में जो ग्रॉसरी स्टोर है वहां पर चले जाओ, एक ऐसा लंबा पर्चा रखता है, हाँ एकदम पूरा का पूरा लंबा पर्चा। सिंगल एंट्री सिस्टम में क्या करेगा बोलो सर, वो अगर अपने दुकान के लिए एक लैपटॉप परचेस करेगा, वो क्या, क्या करेगा? अपना जो पर्चा है या जो भी उसका खाता है, या जो ही, जो भी बोलो आप, वही खाता बोलते हैं नॉर्मली, वो क्या करेगा उसमें सिंगल एंट्री सिस्टम में? घर के बगल वाला ग्रॉसरी वाले या सब्जी वाले क्या करेगा वो अगर बाई चांस एक लैपटॉप खरीद लिया तो क्या एंट्री करेगा? बोलो सर, क्या लगता है क्या एंट्री करेगा? एंट्री तो करेगा, हिसाब रखता है, क्या एंट्री करेगा? कुछ तो बोलो सर, कुछ तो आइडिया होगा। सिंगल एंट्री पैटर्न मैं पूछ रहा हूँ कि जैसे यहाँ पर हम लोगों ने लैपटॉप बाय किया था, लैपटॉप परचेस किया था, उसके लिए हम लोगों ने डबल एंट्री किया ना, laptop account debit to cash या फिर laptop account debit to creditor, अगर क्रेडिट में है तो फिर बाद में पेमेंट करना होगा।
Sir কোশ্চেনটা আবার বলুন।
My question is कि ये कोई बड़ा बिजनेस, मतलब जो अकाउंट्स मेंटेन करता है वो ऐसे करेगा डबल एंट्री में, लेकिन जो सिंगल एंट्री मेंटेन करता है, मतलब सिंगल एंट्री मतलब डबल एंट्री नहीं ऑब्वियसली, जो ट्रेडिशनल मेथड भी बोल सकते हो आप, वो क्या करेगा? जो बगल वाला ग्रॉसरी स्टोर या सब्जी का दुकान वाले वो भी अकाउंट्स मेंटेन करता है, उसका भी एक अपना कॉपी किताब होते हैं जिसमें वो सारा का सारा चीजें लिख के रखते हैं। तो वो क्या मेंटेन करेगा लैपटॉप परचेस को?
सर वो सिर्फ लैपटॉप का अमाउंट लिखेगा।
बाइंग लैपटॉप, हाँ ऐसे करके कुछ, या बाई लैपटॉप।
सर बैलेंस शीट लिखे
हाँ बोलो।
जस्ट बैलेंस शीट ল্যাপটপের অ্যামাউন্টটা লিখবে।
बैलेंस शीट नहीं करेगा, बैलेंस शीट थोड़ी ना करेगा वो, उसको पता ही नहीं है बैलेंस शीट क्या है। सब्जी वाले को पता होता है बैलेंस शीट क्या है? रिकॉर्ड करता है वो, रिकॉर्ड करता है वो, क्लासीफाई भी नहीं कर पाता।
স্যার ল্যাপটপ পারচেস ফিফটি থাউজেন্ড লিখে দেবে।
हाँ बस सिंपल, वेरी गुड सर, ये ज्यादा मुझे पसंद आया, ठीक बोले हो। लैपटॉप परचेस फिफ्टी थाउजेंड और कुछ नहीं करेगा सर। लैपटॉप परचेस फिफ्टी थाउजेंड बस। कैश क्रेडिट वो भी नहीं मेंशन करता है। हाँ हाँ, अगर किसी के पास बाकी है ना तो फिर ऐसे लिख के रखता है amount, amount to be paid, bracket में शायद लिख के रखेगा कि मुझे देना है किसी को, ठीक है, अमाउंट टू बी पेड देना है, पेबल, अमाउंट पेबल है, देना बाकी है, ठीक है, समथिंग जो दुकान से खरीदा है उस दुकान का नाम लिख के रखेगा, शायद इतना करेगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं करेगा। तो सिंगल एंट्री सिस्टम को ना समझना बड़ा मुश्किल होता है, कई बार इसका डिटेल्स मेंटेन करना मुश्किल हो जाता है। तो सिंगल एंट्री पहले मेंटेन होता था, अभी, अभी भी मेंटेन होता है, जिनको अकाउंट्स मेंटेन नहीं आता वो सिंगल एंट्री मेंटेन करता है, लेकिन साइंटिफिक मेथड यही है कि डबल हाँ मुदीखाना करता है, सब्जी वाला लोग भी करते हैं, मैं देखा सर, जिनको भी अकाउंट, नॉट ओनली मुदीखाना, कितना सारा बड़े-बड़े बिजनेस भी करते हैं, ठीक है, मतलब ऐसे बिजनेस बहुत लाख करोड़ का करता है, लेकिन प्रॉपर अकाउंट्स मेंटेन नहीं कर पाता।
স্যার মুদিখানা মেনটেন করে।
तो उसके लिए अकाउंट रखना, अकाउंटेंट रखना होता है ना सर, तभी जाके हो सकता है, क्योंकि सबको तो अकाउंट्स का पढ़ाई नहीं आता है ना सर। इवन बीकॉम करके भी अकाउंट्स मेंटेन नहीं कर सकता, ऐसा भी मैंने लोग देखा सर, बीकॉम तो पढ़ लिया पर पता ही नहीं कैसे क्या करना है। <laughs> मतलब आजकल का पढ़ाई का सिस्टम कुछ ऐसा ही चल रहा है ना सब, पास का सिस्टम चल रहा है कि कौन कितना पास किया। अब छोड़ो सर। अच्छा, In the second phase, the idea of financial accounting emerged with the concept of joint stock company and divorce, uh, of ownership from the management to safeguard the interest of the shareholders and investor disclosure of the financial statement, mainly profit and loss account and balance sheet and other accounting information was mo-, molded by law. तो धीरे-धीरे अकाउंट्स को और बेहतर बनाया गया, ठीक है। तो फिफ्टींथ सेंचुरी के बाद ट्वेल्थ सेंचुरी के, के पास में पता चला था कि डबल एंट्री सिस्टम आ गया था। ट्वेल्थ सेंचुरी मतलब बारह सौ सदवी के आसपास में ना बन गया था, मतलब इसका खबर मिल गया था। The historians found record of debit and credit dating back to 12th century. Although double entry system was followed, stewardship accounting served the purpose of businessmen, wealthy persons at that time. In most of the countries, stewardship accounting was prevalent till the emergence of large-scale enterprise in the forming of form of public limited companies. जैसे आजकल पब्लिक लिमिटेड कंपनीज का बड़ा बोलबाला है सर, तो उससे पहले सिर्फ बड़े-बड़े जो रिचेस्ट रिच पर्सन होते थे उन्हीं का अकाउंट वगैरह मिलता था।
तो इस तरह से धीरे धीरे अकाउंट्स का मार्केट में बोलबाला चालू हुआ, जो 1200 सदी के पास से, मतलब 1200 के बाद से धीरे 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 1500 में लुका पैसियोली, फिफ्टीन सेंचुरी में लुका पैसियोली इटली में इसको और प्रमोट किया। अकाउंट्स का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? Systematic recording of transaction, ascertainment of results above recorded transactions, ascertainment of the financial position of the business, जैसे कि हम लोग इन्फोसिस का देख रहे थे, जैगुआर एंड लैंड रोवर का देख रहे थे, providing informations to the users of rational decision making to know the solvency position. Solvency positions क्या होता है सर, कौन बताएगा? बाकी चीज तो मैंने बोल के रखा, I am just asking sir, solvency positions क्या होता है?
Sir ability to meet long term liabilities.
Thank you sir. Company का मार्केट में जो मतलब जो भी क्रेडिट वगैरह है, अगर मार्केट में कुछ भी कंपनी का लायबिलिटी है तो अकाउंट्स देख के हम लोग बोल सकते हैं कि इस कंपनी का मार्केट में लायबिलिटी जो है क्या वो पे कर सकता है। जब भी कोई कंपनी अपना लोन लेने जाते हैं ना, तो कंपनी का profit and loss account and balance sheet check किया जाता है। ये जो मैं आप लोगों को शो कर रहा था ना, इन्फोसिस का या जैगुआर का या लैंड रोवर का, ठीक है, ये वाला कुछ भी आप देख सकते हो यहाँ पर। तो इसमें जब भी हम लोग कंपनी का डिटेल्स चेक करने का कोशिश कर रहे हैं, ये कंपनी का बैलेंस शीट है, ठीक है। तो जब भी कोई भी बैंक इस कंपनी को लोन देने के लिए जाएगा ना, वो देखेगा कि भाई कंपनी के पास एसेट का क्या सिचुएशन है, ठीक है। जैसे कंपनी का ये देखो सर, नॉन करेंट एसेट्स मतलब लॉन्ग टर्म एसेट्स, और करेंट एसेट्स मतलब जो एक साल के अंदर कंपनी आ, मिल जाएगा कंपनी को, लेकिन नॉन करेंट एसेट मतलब जो लॉन्ग टर्म में है। तो कंपनी के पास ये देखो सर, कंपनी के पास इन्वेस्टमेंट कितना है, लोन कितना है, गुडविल कितना है, राइट ऑफ यूज एसेट्स कितना है, कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस कितना है। सबसे ज़्यादा तो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, मतलब कंपनी जो प्रॉपर्टी चलाते हैं, जो प्लांट है कंपनी का, उसका क्या वैल्यूएशन है, 11,092 करोड़ का कंपनी का इतना का एसेट्स है। तो इसके बेसिस में कंपनी को लोन प्रोवाइड करना बड़ा आसान हो जाता है। तो कंपनी का पीएल बैलेंस शीट चेक करो, you will easily get to know the solvency position of the company. Market में इसका लोन का एरिया भी आप देख सकते हो, ये देखो कंपनी का मार्केट में लोन का एरिया भी आप देख लो। ये देखो सर, कंपनी का मार्केट में कितना लोन है, जस्ट लुक here, details भी मिल जाता है, 307 करोड़ का लोन है सर। जस्ट एसेट बहुत ज़्यादा है उसके हिसाब से, ठीक है, एसेट उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा है, लोन बहुत ही कम है इस कंपनी का। टेक्नोलॉजिकल बेस्ड कंपनी है तो ज़्यादा लोन का ज़रूरत भी नहीं होता, इसलिए ये सब बिजनेस में ना सॉफ्टवेयर कंपनीज है, बड़ा अच्छा बिजनेस देता है सर। मेरा इन्वेस्टमेंट है तो कंपनी बड़ा अच्छा करता है सर। ओके, तो ऑब्जेक्टिव ऑफ अकाउंटिंग का समरी देख लो फटाफट एकदम। Systematic recording of transactions, ascertainment of results, ascertainment of financial positions, communicating informations to the users. Systematic में बुक कीपिंग करना होता है। बुक कीपिंग मतलब आप समझ गए ना, पूरा डिटेल्स रखना, रिकॉर्ड करना, जर्नल करना, लेजर करना, journal, ledger and trial balance को बोलते हैं बुक कीपिंग। ओके, जर्नल करो, लेजर करो, ट्रायल बैलेंस करो, ठीक है। अगर कंपनी मैन्युफैक्चरिंग हो, ascertainment of the results, अगर कंपनी मैन्युफैक्चरिंग हो तो फिर आपको ट्रेडिंग भी करना है, प्रॉफिट अकाउंट लॉस अकाउंट भी मेंटेन करना है। And ascertainment of the financial position जानना है तो आपको बैलेंस शीट बनाना है। और अगर आप इसको फाइनेंशियल, अ, डेटा को अगर लोगों के साथ कम्युनिकेट करना चाहते हो उसके लिए आपको फाइनेंशियल रिपोर्ट बनाना पड़ता है। जैसे कि हम लोग तब से एनुअल रिपोर्ट चेक कर रहे हैं, जैसे जैगुआर लैंड रोवर का एनुअल रिपोर्ट चेक कर रहे हैं, इस तरह से आप कंपनी का जो डिटेल्स है वो लोगों तक पहुंचा सकते हो। आई होप कि आप लोगों को अकाउंट्स का पूरा कॉन्सेप्ट दिमाग में जा रहा है, मुझे इतना ज़रूर मैं बिलीव कर सकता हूँ। बस और कुछ पॉइंट्स है सर, ज़्यादा कुछ नहीं है। इतना देर तक पेशेंस रखे तो और दस मिनट पेशेंस रख लो। फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग मैं समझ सकता हूँ ये सब स्टोरी थोड़ा बड़ा होता है, क्या करें। फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग क्या है? मेजरमेंट करना, फोरकास्ट करना, डिसीजन करना, कंपैरिजन एंड इवेल्युएशन करना, कंट्रोल करना, गवर्नमेंट रेगुलेशंस एंड टैक्सेशंस के लिए काम करना, ये अकाउंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बुक कीपिंग एंड अकाउंटिंग का एक बेसिक डिफरेंस आपके साथ मैं जरूर डिस्कस कर लूँ। बहुत फेमस क्वेश्चन है sir, difference between book keeping and accounting. ठीक है सर, बुक कीप करना और अकाउंटिंग में फर्क कितना है? Please point to be noted sir, very very important concept है। It is a process concerned with the recording of transactions. Transactions को रिकॉर्ड करना होता है बुक कीपिंग, ठीक है। लेकिन अकाउंटिंग क्या है? It is a process concerned with the summarising and the recording the transactions. Summarising of recorded transactions मतलब उसमें पीएल बैलेंस शीट भी बन जाता है, बट बुक कीपिंग में पीएल बैलेंस शीट नहीं बनेगा। It constitute as base for accounting, obviously इसके बिना अकाउंट बनेगा नहीं। It is considered as language of the business, जिसको देख के लोग बिजनेस को कम्युनिकेट कर सकता है। Financial position statement do not form part of this process, obviously मतलब PL balance sheet and cash flow इसका पार्ट नहीं होता है, इसमें सिर्फ journal, ledger and trial balance होता है। Financial statement are prepare in this process on the basis of book keeping records, मतलब जर्नल, लेजर, ट्रायल बैलेंस में जो भी आप करोगे उसी के बेसिस में आपको पीएल बैलेंस शीट ड्रॉ करना है, कैश फ्लो स्टेटमेंट ड्रॉ करना है। Managerial decision can not be taken with the help of this records. Book keeping देख के कभी भी आप मैनेजरियल डिसीजंस नहीं ले सकते, but management can take decisions through accounting. There is no sub field of book keeping, but accounts का बहुत सारा सब फील्ड है, जैसे कि financial accounting, management accounting, cost accounting, ये अकाउंट्स का ही सब फील्ड है सर, बुक कीपिंग का कोई सब फील्ड नहीं होता, ठीक है। Financial position of the business can not be ascertained through book keeping, but financial position of the business can be ascertained through accounting. Sir बोलो sir, book keeping and accounting is a very easy. I think इतना देर से इतना सारा स्टोरी सुनने के बाद मुझे लगा कि ये तो एकदम बच्चे जैसा लगा। हाँ सर, मतलब वेरी छोटा मोटा चीज लगा अकाउंटिंग और बुक कीपिंग का डिफरेंस।
if I am not very wrong. अगर आप थोड़ा सा इकोसिस्टम को देखो, this is a called ecosystem, okay. Ecosystem मतलब ये अकाउंटिंग का सिस्टम कैसे बनता है। सबसे पहले बेसिक काम करो सर, बुक कीपिंग का। बुक कीपिंग के बाद आपका होता है अकाउंटिंग, एंड उसके बाद जो कंप्लीट लेवल में बनता है उसको कहते हैं अकाउंटेंसी, ओके। तो ये प्लीज याद रखना, सबसे प्राइमरी काम होता है बुक कीपिंग, फिर बनता है अकाउंटिंग, फिर उसको कंप्लीट लेवल में बोला जाता है अकाउंटेंसी, ओके सर। चलो सर अब एक इंटरेस्टिंग काम पे आ गए सर, बड़ा इंटरेस्टिंग फील्ड में आ गए, सब fields of accounting. Sir account का बहुत सारा सब फील्ड भी होते हैं। सब फील्ड मतलब सर ये जानते हो आप लोग, जैसे कि जो लोग CMA का पढ़ाई करते हो, ठीक है, क्या बोलते हैं सर, जैसे फाइनेंशियल अकाउंटिंग तो है ही अकाउंट्स का मेन, लेकिन आप लोग जानते हो जो CS भी पढ़ते हैं, जो CMA भी करते हैं ना, इनको ये सब्जेक्ट बहुत पढ़ाया जाता है, specially cost and management accounting. जो CMA है, इनका कोर्स का नाम ही इस तरह से बना हुआ है, cost and management accounting. You can see here cost accounting and management accounting, दिख रहा है सर? मुझे पता है हमारे यहाँ पर बहुत लोग सीए CMA दोनों करते हैं, कोई कोई सिर्फ CMA भी पढ़ाई करते हैं। तो मैं जस्ट पूछ रहा हूँ कि आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि ये एक्चुअली अकाउंट्स का क्या है, सब फील्ड है। हेलो सर, समझ में आ रहा है? विशाल बोल।
Yes sir.
Yes.
ठीक है sir, thank you sir. Management accounting, cost accounting, ठीक है, ये दोनों एक्चुअली अकाउंट्स का सब फील्ड है। मतलब इस मतलब क्या है ना कि अकाउंट्स इतना बड़ा हो रहा था तो मैनेजमेंट का जो अकाउंटिंग जिसमें बेसिकली मार्जिनल कॉस्टिंग, ठीक है, डिसीजन मेकिंग कॉस्टिंग बहुत सारा होता है, ABC costing, there are lots of, मैं इतना डिटेल्स में नहीं जाना चाहता अभी, मैं बस इतना कहना चाहूंगा आपको कि मैनेजमेंट अकाउंटिंग जो कंपनी के लिए एक, मतलब ये सीए जो लोग पढ़ते हैं उनको भी पढ़ा जाता है। CMA तो स्पेसिफिकली बन गया सर, जो आईसीएमए जो है, ठीक है, स्पेसिफिकली CMA एक्ट बन गया 1959, ठीक है, 1959 CMA एक्ट बन गया, उसके ऊपर लोग पढ़ाई भी करते हैं। सीए का तो पढ़ाई था ही, उसके साथ साथ 1949 में सीए का एजुकेशन तो इंडिया में सबसे पहले आया, ऑब्वियसली ब्रिटिश जाने के बाद सबसे पहले सीए एक्ट आया, ठीक है। उसके बाद ये देखो सर आईसीएआई, ये 1949 एक्ट है, दिख रहा है सबको? 1949 institute of chartered accountants act में सबसे पहले तो ऑब्वियसली लाया गया 1949 फर्स्ट जुलाई से, statutory body under the chartered accountants act 1949, ठीक है। Parliament to regulate the profession of financial accounting in India, point to be noted sir, मैं क्या दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। आफ्टर दैट आ गया सर आईसीएमएआई, मतलब इसको भी ना आईसीए, आईसीएमएआई दिस वन, ये भी आ गए, ये आ गया सर 1959 में, यहाँ पर डेट हाँ दिया है सर, ये देखो ट्वेंटियथ मई, ट्वेंटी एट में 1959 में, the Institute of Cost Accountants of India, previously known as Institute of Cost and Working Accountants of India, is a premier statutory professional accountancy body in India with object of promoting regulation and developing the profession of cost and management accountancy. दिखाई दे रहा है सर?
इसको ICMAI के नाम से भी जाना जाता है। हाँ सर, दिखाई दे रहा है आप लोगों को?
Yes sir.
तो बेसिकली कॉन्सेप्ट क्या हो गया, अकाउंट्स इतना ब्रॉड हो रहा था, उसको संभालना मुश्किल हो रहा था, तो उसको और थोड़ा स्प्रेड करने के लिए CMA प्रोफेशनल बॉडी को अलग से बनाया गया। कोई कोई CS CMA दोनों बन जाता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज पढ़ाई का सिस्टम करीब करीब सेम है, क्योंकि सीए से ही तो बना है। बहुत लोग पूछते हैं सर सीए ज़्यादा अच्छा है या CMA ज़्यादा अच्छा है, अब क्या बताए सर बोलो। फाइनेंशियल अकाउंटिंग का एक सब फील्ड है कॉस्ट अकाउंटिंग, ठीक है, और दोनों में करीब करीब सेम चीज़ ही पढ़ाया जाता है, करीब करीब सेम चीज़, बस इनका focus area cost and management accounting में होता है, लेकिन दोनों का वर्क एरिया भी करीब सेम ही है। बस हाँ, किसी किसी के पास कुछ स्पेशल एरिया है, जैसे कि फाइनेंशियल ऑडिट सिर्फ चार्टर्ड अकाउंटेंट कर सकता है, लेकिन कॉस्ट ऑडिट सिर्फ कॉस्ट अकाउंटेंट कर सकता है। ऑब्वियसली मार्केट में फाइनेंशियल ऑडिट का स्कोप ज़्यादा है, कॉस्ट ऑडिट का स्कोप कम है, बट टैक्स कंसल्टेंट दोनों बन सकता है, फाइनेंशियल एडवाइजर दोनों बन सकता है। मैं आपको चलो वही सब चीज़ें थोड़ा बता देता हूँ। ये एक अकाउंट्स का, अच्छा इसके अलावा और भी कुछ Accounting system है sir, social responsibility accounting, human resource accounting, ये भी एक सिस्टम है sir. Social responsibility as well as human resource, मतलब आप बिजनेस कर रहे हो लेकिन सोसाइटी के लिए आप क्या कर रहे हो, ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट आपको ध्यान रखना होगा कि आप अपना सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए कितना कुछ कर रहे हो, क्या आप एनवायरनमेंट को देख रहे हो, क्या आप स्कूल कॉलेज बच्चे लोगों को पढ़ाई के बारे में ध्यान रख रहे हो, नॉट ओनली बिजनेस, जैसे कि टाटा करता है, टाटा का बिजनेस जहां भी बनता है ना, वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जरूर निभाते हैं sir. I must say you कि टाटा सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में बहुत अच्छा है, इन्फोसिस भी बहुत अच्छा करता है। इन्फोसिस के एक, अ, मतलब जो आपका जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी देखने वाले हैं, आपको मैं उसका नाम बताता हूँ, आप जानते होंगे नारायण मूर्ति जी का वाइफ सुधा मूर्ति, नाम सुने हो सर? जो इन्फोसिस जिसने इन्फो सुधा मूर्ति जी, ठीक है, Sudha Murty is Indian author.
Yes sir.
হ্যাঁ দাদা।
हाँ, ये सोशल रिस्पॉन्सिबल, ये इन्फोसिस का जितना आपका सोशल रिस्पॉन्सिबल काम होता है ना, ये सारा का सारा हैंडल करते हैं सुधा मूर्ति। ऑथर भी है, इंडियन ऑथर भी है, बड़ा अच्छे इंसान है।
আমার ফেভারিট
हाँ हाँ बोल।
আমার favourite author.
Favourite author, very good sir, Padmashri भी है, ठीक है। तो ये इन्फोसिस फाउंडेशन के लिए काम करते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का एक बहुत बड़ा रोल प्ले होता है। सिर्फ बिजनेस करेंगे, प्रॉफिट करेंगे और घर चले जाएंगे, नहीं सर। आज के डेट में इंडियन बिजनेस सर बहुत कुछ कर रहा है। एक की एक चीज तो मैं आपको बता दूं कि वो कंट्री जहां बिजनेस डेवलप हुआ है ना, वही कंट्री दुनिया में राज किया है, और उसी कंट्री का हर एक इंसान एकदम टॉप क्लास लिविंग स्टैंडर्ड मिला है सर। तो इसलिए बिजनेस माइंड को प्लीज डेवलप करो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बिकॉज एक चीज मैं मानता हूं दिल से कि अगर आप मानो ना मानो, बट आपको आज नहीं तो कल मानना ही पड़ेगा, चाहे आपका मेंटेलिटी किसी भी एंगल से काम करे, कि आज अगर इंडिया को आज़ादी मिला है just due to some, because of some freedom fighter, some freedom fighter, and after that independence, मतलब 1947 के बाद अगर इंडिया ग्रो हुआ है तो just because of some businessman, मानो या ना मानो सर। पॉलिटिशियंस तो ऑब्वियसली देयर, बट पॉलिटिशियंस का क्या इमेज बना है वो तो हम देख ही रहे हैं।
बट सर बिजनेस कुछ तो प्रॉब्लम सॉल्व किया है sir. Whatever we are today it's just because of business. Business नहीं होगा ना, कंट्री रन ही नहीं हो पाएगा सर, कंट्री रन ही नहीं हो पाएगा। पैसा कहाँ से आएगा, टैक्स कहाँ से मिलेगा, लोगों का एम्प्लॉयमेंट कहाँ क्रिएट होगा? Please try to understand. So please build your business mind. Anti business जो माइंड है ना, ये बहुत बेकार का है, बहुत बेकार का। अल्टीमेट सोशल रिफॉर्म बिजनेसमैन ही कर सकता है। मतलब बिजनेसमैन डायरेक्ट नहीं करता होगा, वो इनडायरेक्टली कर देगा। टाटा अगर सिंगूर में बन जाता ना, टाटा अगर सिंगूर में बन जाता, टाटा बिजनेस कर लेता, बट सिंगूर का जो एरिया है उसका डेवलपमेंट हो जाता। या फिर बंगाल में कहीं भी हो, बंगाल में कहीं भी हो, वेस्ट बंगाल में किसी भी जगह में, वेस्ट बंगाल में एंटी बिजनेस पॉलिसी चलता है। आपको बता दूं मैं, जस्ट बिकॉज ऑफ पॉलिटिशियंस के खुद के बेनिफिट के लिए, ताकि यहाँ के लोग ना ज्यादा पढ़ा लिखा ना बन जाए, यहाँ का लोगों के अंदर पैसा ना आ जाए, तो फिर पॉलिटिशियंस के जो भीख है ना, उसके लिए हम लोग वोट ना दें इनको। पॉलिटिशियंस हमारे वेस्ट बंगाल में क्या कल्चर बना के रखा है, भीख का कल्चर बना के रखा है। और अगर हम लोग रिच बन जाएंगे ना, तो ये जो भीख देता रहता है ना, तो ये भीख मांगना बंद हो जाएगा और फिर इनका बोलबाला हो जाएगा। ये पॉलिटिक्स बंगाल में चलता है सर। मैं यहाँ के होके बोल रहा हूँ आपको, यहाँ जन्म है मेरा, बचपन से आप भी देख रहे हो यहाँ का पॉलिटिक्स, मैं भी देख रहा हूँ, मेरा उम्र के साथ मैं देख रहा हूँ, आप भी आपके उम्र के साथ देख रहे हो। बट सीरियसली, चाहे मैं वेस्ट बंगाल के बारे में ज्यादा जानता हूँ इसलिए बोलता हूँ, इसलिए बिजनेस को प्लीज, एंटी बिजनेस मूवमेंट ना बहुत खराब है। सबको बिजनेस करने दो, सबके लिए इक्वल जगह दो, एडुकेशन दो सबको, पैसा जितना जरूरत है उसके लिए बैंक के थ्रू से, प्रोजेक्ट के थ्रू से बिजनेस माइंड बनाओ, अनएम्प्लॉयमेंट का भी प्रॉब्लम चला जाएगा। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप, आप सोच नहीं सकते इन्फोसिस फाउंडेशन क्या क्या नहीं करता। इन्फोसिस फाउंडेशन हेल्थ केयर में काम करते हैं, आपका रूरल डेवलपमेंट में काम करते हैं, आर्ट कल्चर में काम करते हैं। सादर्न इंडिया में बहुत है इन लोगों का काम। और एक कंपनी है अजीम प्रेम जी, विप्रो, आप नाम सुने हो सर?
Yes sir.
बोल, अजीम प्रेम जी का जो विप्रो फाउंडेशन है, ये अजीम प्रेम जी जो इंडिया का one of the most prestigious business businessman में से एक है सर। मतलब ये तो अपना मतलब जितना इनका मतलब टोटल अर्निंग है उसका 75% प्लेज कर दिया है इंडियन एजुकेशन के लिए। मैं आपको बता दूं, इंडियन एजुकेशन के लिए बहुत फेमस इंसान है सर, बहुत कमाते भी हैं और एकदम मन भर भर के डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, और भी ऐसे नहीं एजुकेशन में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, रियल वैल्यू बनाते हैं सर। सीरियसली सर, कभी अजीम प्रेम जी के बारे में भी देखो आप, ये देखो सर अजीम प्रेम जी फाउंडेशन जो पूरा ऑल ओवर इंडिया में काम करते हैं, स्पेशली सदर्न इंडिया में, क्योंकि इन लोगों का बिजनेस ज़्यादा साउथ इंडिया में बन रहा है, दैट्स वाई। ठीक है, आप आप यहाँ पर जाके इनका देख सकते हो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या कर रहा है अजीम प्रेम जी फाउंडेशन। रिलायंस का भी है, टाटा तो नंबर वन है सर, आज नहीं टाटा आज बहुत दिनों से कर रहा है, बहुत दिनों से। तो अजीम प्रेम जी भी बहुत अच्छा काम करते हैं, आप देख सकते हो कैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप बना के बिजनेस को डेवलप करने का कल्चर बनाया है। फिलान्ट्रॉपी, बहुत सारा फिलान्ट्रॉपी है, just go their website and do some research and please feel that what a business can do for the change, seriously. इसलिए एंटी बिजनेस मूवमेंट बेकार है, एकदम बेकार है। इस, इस तरह का मूवमेंट सिर्फ पॉलिटिशियंस अपने फायदे के लिए करता है और फिर उसी में मरता है। फिर अभी बोलता है कि बंगाल में बिजनेस आएगा, बंगाल लीड्स बिजनेस। अरे भाई बिजनेस लीड ऐसे नहीं होता, बिजनेस लीड करने के लिए मेंटेलिटी बनाना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि बड़ा कंपनी आएगा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, नहीं सर, छोटा छोटा बिजनेस भी ना बहुत बड़ा इंपैक्ट डाल सकता है। चलो सर आप लोग समझ रहे हो, इतना मेरे लिए काफ़ी है। ओके, ये सब मैंने बोल दिया, इसके और कुछ बोलना नहीं है। Relationship of accounting with other disciplines एक बार प्लीज गो थ्रू कर लेना, क्योंकि मैंने सारा का सारा समरी ऑलरेडी आपको बोला है। अकाउंटिंग के साथ इकोनॉमिक्स का बहुत बड़ा रिलेशनशिप है, अगर समझ में नहीं आएगा ना, I will discuss in our next class कि अकाउंट्स के साथ इकोनॉमिक्स का क्या रिलेशन है, अकाउंट्स के साथ स्टैटिस्टिक्स का क्या रिलेशनशिप है, अकाउंट्स के साथ मैथमेटिक्स का क्या रिलेशनशिप है, लॉ के साथ रिलेशनशिप तो शायद जो लोग कंपनी लॉ पढ़ते हो समझ रहे हो, अकाउंटिंग एंड मैनेजमेंट का क्या लिमिटेशंस है। सर हर चीज़ का अपना अपना लिमिटेशंस भी होता है, रिलेशन भी होता है, अकाउंट्स का भी अपना कुछ लिमिटेशंस भी है। ठीक है सर, ये लिमिटेशंस और बाकी कॉन्सेप्ट जो है ये मैं आपको आगे बताऊंगा। Role of accountant in the industry, एक अकाउंटेंट क्या क्या कर सकता है, क्या क्या बन सकते हो आप अकाउंट का काम सीख के, चाहे एक सीए बन के, एक CMA बन के, maintenance of books of accounts, statutory auditor बन सकते हो, उसके अंदर इंटरनल ऑडिटर का भी बहुत बड़ा काम होता है। मतलब आप लोग को सोचते हैं ना सर क्या जॉब मिलेगा ये सब पढ़ाई करके, लोग सोचते हैं सर आप देख लो क्या क्या जॉब मिलेगा आप लोगों को। Maintenance of books of account, statutory audit, statutory audit के अंदर internal audit is also here. अच्छा इंटरनल ऑडिट अलग से है, स्टैट्यूटरी ऑडिट अलग होता है, इंटरनल ऑडिट अलग होता है। इसका भी बहुत सारा काम मिलता है सर, बहुत सारा, इवन रेगुलर बेसिस में होता है। टैक्स का काम कर सकते हो आप, management accounting and consultancy service दे सकते हो आप, ठीक है, फाइनेंशियल एडवाइस दे सकते हो आप, ठीक है, उसके अंदर डिटेल्स भी दिया हुआ है क्या क्या कर सकते हो, समझ में नहीं आएगा तो मैं बताऊंगा। अदर सर्विस में आप सेक्रेटरियल वर्क कर सकते हो, कंपनी क्लब के लिए काम कर सकते हो, सेक्रेटरियल अकाउंटेंट के हिसाब से काम कर सकते हो, कंपनी फॉर्मेशन जैसे कि मुझे यहाँ पता है स्नेहाशीष is here, जो शेयर रजिस्ट्रेशन का काम करते हैं, कंपनी फॉर्मेशन का काम ऑलरेडी चालू कर दिया है, रिसीवरशिप लिक्विडेशन का काम, मतलब कंपनी बंद करने का, आर्बिट्रेशन का काम। As regards the cost accounts, a cost accountant job is continuously report cost data and related information at frequent reveals to the management. ठीक है, ये भी एक बहुत बड़ा काम है सर कॉस्ट अकाउंटेंट का। ठीक है, accountant and information service, an accountant will be effective in his role in the supplies the information promptly and an unambiguous language. He should develop a system by which the regular flow of information बोथ हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली। ठीक है, सीए का इंडस्ट्री में एंड सीए CMA में बोथ इंडस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट है। CMA के बारे में तो ये कहा जाता है, सीए तो है ही सर अपने जगह में, उसका एक अलग ही रुतबा बना हुआ है। वी नो कि इंडिया में अगर बिजनेस बनता है तो this because of CA, but behind every successful businessman there is a CMA, ये भी आप जान के रख लो सर। तो सीए CMA दोनों का इंडस्ट्री में बहुत बड़ा रोल प्लेइंग है। ठीक है, एक बार जस्ट मैं आपके साथ नोट शेयर कर लूंगा, तो आप एक बार गो थ्रू कर लो। जो जो पॉइंट में डिटेल्स में बात नहीं किया आपको मैं बताऊंगा सर, एक बार जाओ देखो, फिर उसके समरी भी देखो, कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस है उसको भी सॉल्व करो, नॉलेज को भी टेस्ट करो। तो देखो सर, मुझे नहीं लगता आपको बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स का जो एरिया है इस पर कोई डाउट रहेगा। और प्लीज़ मैं रिकमेंड करूंगा कि डिटेल्स में ही पढ़ो सर, क्योंकि ना कुछ भी सवाल हो ना आपको कोई दिक्कत ना करे। I just मतलब रिक्वेस्ट है मेरा आप लोगों को कि आप लोग इस तरह से पूरा एकदम कॉन्सेप्ट को समझते हुए पढ़ते हुए चलो, मुझे नहीं लगता दिक्कत होगा। बोलो सर, समझ आया कि नहीं? बोलो,
Yes sir.
आया? ओके सर, बड़ा लंबा था क्लास, I understand. जो लोग झेल पाए बहुत अच्छा, जो नहीं झेल पाए वो भी बहुत अच्छा। ठीक है सर, फिर बाय सर, फिर
Thank you sir, bye.
Bye sir.
Okay sir, ओके चलो टाटा।
রাখছি দাদা। টাটা।
Bye sir.
Okay tata,
Bye sir.
Bye Vishal.